तो अब हम पढ़ रहे हैं class 10 economics के यानी arthashastra के नए चैप्टर को। और ये चैप्टर क्या है बच्चों? वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। तो क्या तुमने ये चैप्टर पहले पढ़ा है? नहीं पढ़ा है। अरे तुम तो फोन चमकाने में बिजी रहते हो, आईफोन, आईफोन चमकाते हो, लिए हो आईफोन। तो आखिर आईफोन तुम्हारे पास आया कैसे? अलग-अलग प्रकार के जो मोबाइल हैं तुम्हारे पास वो आए कैसे? तो ये सारे वैश्वीकरण की देन है, जो कि हमारे चैप्टर वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था में पूरा विस्तृत रूप से बहुत सारे पहलुओं को तुम्हें समझाया गया है, सिखाया गया है, बताया गया है। तो चलो एक एक बात को हम लोग देखते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं, बूझते हैं। यहाँ ध्यान दो, पढ़ाई कर रहे हो तो पढ़ाई पर ही ध्यान दो। चलो यहाँ देखो क्या बोल रहा है। आज के विश्व में उपभोक्ता के रूप में हम में से कुछ के सामने वस्तुओं और सेवाओं के विस्तृत विकल्प हैं। है कि नहीं है? एक फोन नहीं, एक दूसरा चमका दिया दूसरा फोन, तो जाके वो खरीद लोगे कि अरे भैया बड़ी बढ़िया फोन है, बड़ी बढ़िया फोन है। इसी के साथ ही अलग-अलग प्रकार के चीज आजकल तुम लोग देखोगे, इलेक्ट्रॉनिक्स देखोगे, गैजेट्स देखोगे, और साथ ही साथ रोड, रोड पे निकल जाओगे। 20 साल के तो तुम हो नहीं, लेकिन 20 साल पहले यदि रोड पे निकलते तो तुमको कुछ टाटा की गाड़ियां दिखती और एम्बेसडर मिलता, घड़ो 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 एम्बेसडर करते चलता। जो रोड पे देखो बस एम्बेसडर ही तुमको दिखता, लेकिन एम्बेसडर, फिएट और टाटा की गाड़ी। और आज के जमाना में निकलो जरा सा, एक पर एक मॉडल, एक पर एक मॉडल, क्रेटा तो वेन्यू, एक से एक मॉडल है। तो तुमको मिलबो नहीं करेगा, जाओगे तो बोलेगा कि नहीं अभी लाइने में लगल है, 2 महीना वेट करिए। समझ गए? तो आखिर ये सब किस चीज की देन है, किस चीज की देन है? तो ये ग्लोबलाइजेशन की देन है। ग्लोबलाइजेशन क्या होता है वही हम लोगों को यहाँ पर धीरे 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 करके समझाया है, जो तुम लोग आगे अभी पढ़ोगे। अभी सब्र करो, एक ही बार मतलब पूरा चैप्टर में पढ़ जाओगे एक लाइन में। यहाँ देखना, आज भारतीय विश्व की लगभग सभी कंपनी, शीर्ष कंपनियों द्वारा निर्मित कारें खरीद रहे हैं। तो आज भारतीय जो हैं, जैसे कि फोर्ड इंडिया है, तो फोर्ड इंडिया, फोर्ड कहाँ का गाड़ी है? फोर्ड है तुम्हारा अमेरिका का कंपनी है जो कि यहाँ गाड़ी बेच रहा है। ठीक इसी तरीके से जो हुंडई है वह तुम्हारा कोरिया का कंपनी है और यहाँ पर तुम्हारा कार को बेच रहा है। तो आज अलग-अलग प्रकार के कार तुम देख रहे हो, तो वह किसकी देन है? वैश्वीकरण की देन है, यानी ग्लोबलाइजेशन की देन है। उसको अंग्रेजी में बोलते हैं जी, अंग्रेजियों जान लो, जो ग्लोबलाइजेशन है ना वो अंग्रेजी है वैश्वीकरण का। अनेक दूसरी वस्तुओं के ब्रांड में भी इसी प्रकार की तीव्र वृद्धि देखी जा सकती है। तो एक से एक ब्रांड है बबुआ, जब शहर में जाओगे ना तो लइकन एक से एक ब्रांड के बुशर्ट, पैंट और जूता चमकाएगा तुमको। उसको ये नहीं पता है कि ये विदेशी कंपनी का सामान है, उसको ये पता नहीं है, बस वो चमकाएगा, एकदम ब्रांडे ब्रांड चमकाएगा। और तो ये सब किसकी देन है? तो ये ग्लोबलाइजेशन की देन है, यानी कि वैश्वीकरण की देन है। कमीज से लेकर टेलीविजनों और प्रसंस्कृत फलों के रस, बताओ फल के रस तक अब भारतीय तो है, मिलेगा ही, लेकिन ग्लोबलाइजेशन के चलते विदेशी फल का रस पियोगे तो उसमें ज़्यादा मोटा जाओगे, ऐसा कह कह के सब बेचेगा और खूब सब फेयर एंड लवली मार चोपेगा और मार चोप के बोलेगा ना कि अरे भैंसिया तो गोरे नहीं हो रही है तो हम कैसे होंगे, अरे तुम कैसे होगा जी, भैंसिया गोरे नहीं हो रही है तो तुम कैसे गोर हो जाएगा, लेकिन सब चोप रहा है खूब एकदम। यहाँ देखना, हमारे बाजारों में वस्तुओं के बहुव्यापी विकल्प अपेक्षाकृत नवीन परिघटना है। तो ये ग्लोबलाइजेशन का दौर अभी कुछ दो दशक पहले ऐसा नहीं था। तो बोल रहा है कि दो दशक पहले भी आपको भारत के बाजारों में वस्तुओं की ऐसी विविधता नहीं मिलेगी। कुछ ही वर्षों में हमारा बाजार पूर्णतः परिवर्तित हो गया है। तो यानी कि यह जो दौर आया है जिसमें विभिन्न प्रकार के ऑप्शंस तुम्हें मिल रहे हैं, अलग-अलग प्रकार के ऑप्शंस मिल रहे हैं, एक से एक ब्रांडेड कपड़े मिल रहे हैं तुम्हें, गाड़ियां मिल रही हैं, गैजेट्स मिल रहे हैं, कंप्यूटर्स मिल रहे हैं। तो ये किसकी देन है? ये यह किसकी देन है? वैश्वीकरण की देन है, यानी ग्लोबलाइजेशन की देन है। अभी तक ग्लोबलाइजेशन तो तुमको बुझा ही नहीं रहा है, धीरे धीरे पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। अभी बस इतना बात बताया जा रहा है कि ये जो अलग अलग प्रकार के, जैसे ये जो कैमरा तुमको दिख रहा है सामने जिससे रिकॉर्डिंग हो रहा है, ये जो तुमको सेट दिख रहा है, ये सब विदेशी, विदेश से ये इंपोर्ट किया गया है भारत में और हम लोग इसको यूज कर रहे हैं। तो ये किसका देन है? ग्लोबलाइजेशन का देन है। हम इस तीव्र परिवर्तन को कैसे समझ सकते हैं? ऐसे कौन से कारक हैं जो इन परिवर्तनों को ला रहे हैं और ये परिवर्तन लोगों का जीवन किस प्रकार प्रभावित कर रहे हैं? यही सब हम लोगों को देखना है कि ग्लोबलाइजेशन से हमें कितना फायदा हुआ है और कितना नुकसान हुआ है। ये सारा चीज यहाँ पर इस अध्याय में बोल रहा है कि पढ़ाया जाएगा। तो यहाँ देख सकते हो अंतर्देशीय उत्पादन। बीसवीं शताब्दी के मध्य तक उत्पादन मुख्यतः देशों की सीमाओं के अंदर ही सीमित था। तो अब ग्लोबलाइजेशन यानी कि वैश्वीकरण को धीरे धीरे तुम्हें समझाया जा रहा है कि बीसवीं शताब्दी तक बोल रहा है कि एक देश का सीमा है, वहीं पर कुछ चीजों का उत्पादन हो रहा है और वहीं पर उसका उपभोग किया जा रहा है। इन देशों की सीमाओं को लांघने वाली वस्तुओं में केवल कच्चा माल, खाद्य पदार्थ और तैयार उत्पाद ही थे। तो पहले के जमाने में जो देश था, एक देश की सीमा थी, अलग-अलग हमारे देश हैं, तो वहां पर जो प्रोडक्ट बनता था, जो उत्पाद बनते थे, वहीं के लोग उसका उपभोग करते थे। तो एक देश से दूसरे देश निर्यात और आयात कुछ ही सामानों का होता था, जैसे कच्चा माल हो गया या कुछ पदार्थों का आया, आ, आ, आयात अथवा निर्यात होता था। लेकिन यहाँ देखोगे भारत जैसे उपनिवेशों से कच्चा माल एवं खाद्य पदार्थ निर्यात होते थे और तैयार वस्तुओं का आयात होता था। व्यापार ही दूरस्थ देशों को आपस में जोड़ने का मुख्य जरिया था। यह बह, ब, यह बड़ी कंपनियां, जिन्हें बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहते हैं, के परिदृश्य पर उभरने से पहले का युग था। एक बहुराष्ट्रीय कंपनी वह है जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखती है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां उन प्रदेशों में कार्यालय तथा उत्पादन के लिए कारखाने स्थापित करती है जहां उन्हें सस्ता श्रम एवं अन्य संसाधन मिल सकते हैं। तो तुम्हारा तो एकदम दिमाग खखुरा गया होगा, तुम बोलोगे अरे सर ये क्या हुआ, दिमाग एकदम चकरा गया, चक्रम मकरम हो गया है और ये तो बुझा ही नहीं रहा है कि वैश्वीकरण वैश्वीकरण ग्लोबलाइजेशन ये का क्या रहे हैं आप, यही ना बोलोगे। कोई बात नहीं है। तो वैश्वीकरण को समझने के लिए यहाँ पर कुछ बात लिखा हुआ है, उस दो तीन लाइन को समझ जाओगे तो वैश्वीकरण तुम्हें समझ में आ जाएगा। तो यहाँ देख सकते हो वैश्वीकरण का जो तुम लोग को एग्जाम में लिखना वो अलग लिख देना, लेकिन यहाँ जो एकदम तुम बच्चे के जैसा सिखाया गया वह बता दे रहा हूं कि व्यवसाय देश की सीमाओं को पार करके विश्वव्यापी जब रूप धारण कर लेता है, वैश्वीकरण के द्वारा ऐसी प्रयास किए जाते हैं कि विश्व के सभी देश व्यवसाय एवं उद्योग के क्षेत्र में एक दूसरे के साथ सहयोग एवं समन्वय स्थापित करें, इसे ही हम लोग वैश्वीकरण कहते हैं। बोलो कि ये और का बता दिए तो और नहीं बुझाया, नहीं बुझाया तो चलो एकदम एक लाइन में यहाँ पर हम लोग इसको सीख लेते हैं कि यहाँ पर जो व्यवसाय हो रहा है वह एक देश के सीमा में नहीं हो रहा है, बल्कि कई देशों के साथ ये व्यवसाय क्या हो रहा है, फल रहा है, फूल रहा है। उसी को क्या कहेंगे, वैश्वीकरण कहेंगे। जैसे कि एक उदाहरण मैंने बताया कि जो फोर्ड है वह कहाँ की कंपनी है, वह अमेरिका की कंपनी है, लेकिन वो भारत में भी आकर यहाँ पर कार निर्माण कर रही है। कंपनी कहाँ की है, अमेरिका की, और निर्माण कहाँ कर रही है, भारत में आकर यहाँ क्या बेच रही है, कार बेच रही है। जबकि तुम उंगली पे गिनोगे तो जितने भी कंपनियां तुम्हें दिखती है, या तो हुंडई हो गया, या तो तुम्हारा फेवरेट मारुति हो गया, या तो फोर्ड हो गया, ये सारी विदेशी कंपनियां हैं जो कि भारत में आकर यहां पर निर्माण का कार्य कर रही हैं, कारों के निर्माण का कार्य कर रही हैं और फिर इसको बेचने का कार्य कर रही हैं। तो क्या सिर्फ भारत में ही फोर्ड अपनी गाड़ियां बेच रही है? नहीं, विश्व के कई देशों में वह अपनी गाड़ियों को क्या कर रहा है, बेच रहा है। यानी कि वो सिर्फ अमेरिका में व्यवसाय कर रहा है क्या? अमेरिका का कंपनी है तो अमेरिका में व्यवसाय कर रहा है? नहीं, कई देशों के साथ जहां उसका समन्वय स्थापित हो रहा है, जहां पर उसको उस तरीके से वहां छूट मिला हुआ है, वहां पर वो अपना फैक्ट्री लगा सकता है, कार का उद्योग कर सकता है। तो इसी को तो वैश्वीकरण कहते हैं। लेकिन वैश्वीकरण के लिए वहां के गवर्नमेंट का परमिशन तुमको चाहिए, ये बात तुम याद रखना। तो यही यहाँ पर एक लाइन में तुम्हें समझ में आ गया होगा कि वैश्वीकरण का क्या मतलब है कि विश्व में जो व्यापार हो रहा है, मतलब तुम्हारे देश का जो कोई व्यापारी है तो वह सिर्फ देश में नहीं, देश से निकल के पूरे विश्व में कंट्रियों में, अलग-अलग देशों में व्यापार कर सकता है, जो देश उसको आज्ञा देते हैं उस प्रकार से। तो यही है वैश्वीकरण। वैश्वीकरण के ही कारण आज तुम देखोगे कि हमारे पास अलग-अलग तरीके के इक्विपमेंट हैं, अलग-अलग तरह के ब्रांड हैं। आखिर ये ब्रांड हमारे पास क्यों आए हैं? क्योंकि हमारी सरकार उसको यहाँ व्यापार करने के लिए आज्ञा देती है, तो बाहरी कंपनियां यहाँ पर आकर अपना व्यापार करती हैं। यही है वैश्वीकरण। क्या यहाँ की कंपनियां भी बाहर के देशों में अपना सामान बेचती हैं? जरूर। यहाँ जो टाटा कंपनी है, जो कार की कंपनी है, तो बस मैं कार कार बता रहा हूं तो सिर्फ कार ही मत समझना। यहाँ पर जो डाबर है या फिर तुम्हारा जो टाटा की कंपनी है, ये सारी कंपनियां भी विश्व के कई देशों में व्यापार करती हैं। इसका मतलब ये क्यों कर पा रही है? वैश्वीकरण के कारण कर पा रही हैं। यानी कि ये विश्व के अलग-अलग देशों के साथ क्या करती हैं? व्यापार कर सकती हैं। तो इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? वैश्वीकरण कहते हैं। यानी कुल मिला के इसका व्यवसाय से लेना देना है, यही समझना। तो यहाँ पर देख सकते हो जो जो बातें बताई गई वैश्वीकरण के बारे में, ये मैंने अलग से लिया हुआ है तुमको समझाने के लिए, ताकि तुम्हें पूरा दिमाग में घुस जाए कि वैश्वीकरण क्या है। क्योंकि बुक पढ़ते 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 आगे बढ़ोगे तो धीरे धीरे समझ में तो आएगा, लेकिन यह क्लियर कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। वैश्वीकरण विभिन्न देशों के लोगों, कंपनियों और सरकारों के बीच बातचीत और एकीकरण की प्रक्रिया है। तो जो विभिन्न देश हैं, वहां के जो लोग हैं, उनकी जो कंपनियां हैं और जो सरकारें हैं, उनके बीच का बातचीत है, उसका एकीकरण है। यह ध्यान देना, यदि सरकारें मना करती हैं तो फिर व्यवसाय व्यापार नहीं हो सकता है। तो इस तरीके से जो कंपनियां हैं, कंपनियों के जो मालिक हैं, वहां के जो लोग हैं, वे क्या करते हैं, सरकारों से बातचीत करने के बाद एक सामंजस्य करते हैं, उसके बाद ही वो वहां पर क्या कर सकते हैं, अपना व्यवसाय स्थापित कर सकते हैं, जो कि आगे जब बढ़ोगे तो बहुत विस्तृत में इसके बारे में चर्चा किया गया है। वैश्वीकरण में संपूर्ण विश्व एक बाजार के रूप में परिवर्तित हो गया है, जहां पर कोई देश कहीं दूसरे देश में जहां उसको आज्ञा मिलता है जाके वहां बिजनेस कर सकता है, बिजनेस सेटअप कर सकता है और वहां अपने व्यापार को बढ़ा सकता है। तो संपूर्ण विश्व को एक बाजार के रूप प्रदान किया जाता है। वैश्वीकरण से आशय विश्व अर्थव्यवस्था में आए खुलेपन। तो विश्व अर्थव्यवस्था में खुले खुलापन आया क्योंकि एक देश का जो, जो एक कंपनी है दूसरे देश में जाकर वहां क्या कर सकता है, व्यापार कर सकता है। बढ़ती हुई आत्मनिर्भरता तथा आर्थिक एकीकरण के फैलाव से है। तो यदि एग्जाम में क्वेश्चन है तो ये सारी बात तुम लिख सकते हो। इसके अंतर्गत विश्व व्यापारों के मध्य पारस्परिक निर्भरता उत्पन्न होती है तथा व्यवसाय देश की सीमाओं को पार करके विश्वव्यापी रूप धारण करते हैं। यानी कि जो व्यवसाय है वह सिर्फ एक देश के बाउंड्री तक सीमित नहीं रहता, बल्कि दूसरे देश में जाकर भी व्यवसाय किया जा सकता है। ये कब संभव है? वैश्वीकरण के द्वारा ही ये संभव है। तो वैश्वीकरण के द्वारा ऐसे प्रयास किए जाते हैं कि विश्व के सभी देश व्यवसाय एवं उद्योग के क्षेत्र में एक दूसरे के साथ सहयोग एवं समन्वय स्थापित करें। वैश्वीकरण में सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव दोनों हैं और यही इस चैप्टर में तुम्हें पढ़ाया गया है। तो सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव को ही बहुत अच्छे से यहाँ समझाया गया है। एक व्यक्तिगत स्तर पर वैश्वीकरण जीवन के मानक और जीवन की गुणवत्ता दोनों को प्रभावित करता है। व्यवसाय स्तर पर वैश्वीकरण संगठन के उत्पाद, जीवन चक्र और संगठन के बैलेंस शीट को प्रभावित करता है। तो वैश्वीकरण एक बहुत बड़ा चीज है। शायद ये वैश्वीकरण ही है, यदि हम लोग फायदा देखें तो शायद ये वैश्वीकरण ही है जिसके कारण कंप्यूटर्स तुम्हारे पास हैं, अलग-अलग प्रकार के ब्रांड के मोबाइल तुम्हारे पास हैं, सस्ते ब्रांड के मोबाइल तुम्हारे पास हैं, अच्छे क्वालिटी के मोबाइल तुम्हारे पास हैं और भी बहुत प्रकार के सामान तुम आजू-बाजू अपना देख रहे हो। तो ये वैश्वीकरण का ही क्या है, प्रभाव है। लेकिन इसका नकारात्मक प्रभाव भी काफ़ी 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 बुरा हो सकता है, जिसको हम लोग आगे देखेंगे। बहुत सारे उदाहरण पढ़ाए गए हैं, तो अभी सब्र करो, यहाँ एक ही बार एकदम छलांगे मार दोगे, यहाँ देखो धीरे धीरे ना पढ़ोगे। तो आ गए अपने बुक पे। तो बुक क्या बोलता है, अंतर्देशीय उत्पादन। अंतर्देशीय उत्पादन में क्या बोलता है, 20वीं शताब्दी के मध्य तक उत्पादन मुख्यतः देशों की सीमाओं के अंदर ही सीमित था। जैसे कि यहाँ की जो कंपनी है वह अपना उत्पादन कहाँ करेगी, यहाँ भारत में ही करेगी। ऐसे नहीं कि भारत से उठ के दूसरे देशों में जाएगी और वहाँ उत्पादन करेगी। लेकिन वैश्वीकरण के कारण जब वैश्वीकरण हुआ है तो ऐसा है, देखो यहाँ पर कितना अच्छा अच्छा उदाहरण आगे पढ़ाया गया है, तो तुम्हें पता चलेगा कि कैसे यहाँ पर अलग-अलग एक देश में बैठा हुआ व्यक्ति या कंपनी कई देशों में व्यापार कर सकता है। तो यहाँ देख सकते हो, बीसवीं शताब्दी के मध्य तक उत्पादन मुख्यतः देशों की सीमाओं के अंदर ही सीमित था। इन देशों की सीमाओं को लांघने वाली वस्तुओं में केवल कच्चा माल, खाद्य पदार्थ और तैयार उत्पाद ही थे। तो यहाँ पर सिर्फ कच्चा माल या तुम्हारा खाद्य पदार्थ और तैयार उत्पादों को, तैयार उत्पाद मतलब यहाँ हमारे देश में क्या हो रहा है, कुछ चीज बन रहा है और उस जब बन गया तब उसको दूसरे देश में भेजा जा रहा है। तो ये बोल रहा है तैयार उत्पाद। जैसे कि यहाँ मान लो टाटा की गाड़ी बन रही है, टाटा का कार बन रहा है, तो यहाँ टाटा का कार बनेगा, उसके बाद कार को वहाँ क्या किया जाएगा, एक्सपोर्ट कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि टाटा कंपनी ने अमेरिका में जाकर अपना एक यूनिट खोल रखा है और अमेरिका में जाके कार बनाता है, ऐसा नहीं था पहले, लेकिन आज ऐसा है। आज देखोगे जो मारुति है या बोलेंगे ह्युंडई है, तो ह्युंडई यहाँ की कंपनी नहीं है, लेकिन यहाँ पर भारत में आकर अलग-अलग जगहों पर उसने फैक्ट्री बनाया है और वहाँ पर कार उत्पादन हो रहा है। वहाँ ये जो कारें हैं ना, जो ह्युंडई की कारें चल रही हैं, ये वहाँ बाहर से इंपोर्ट नहीं किया जा रहा, मतलब आयात नहीं किया जा रहा, बल्कि भारत में ही बन रहा है ये कार। तो ये पहले नहीं था, यही यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हो, यही बताया गया है कि तैयार जो उत्पाद थे वो पहले एक जगह से दूसरे जगह एक्सपोर्ट किए जाते थे, लेकिन आज ऐसा नहीं है। भारत जैसे उपनिवेशों से कच्चा माल एवं खाद्य पदार्थ निर्यात होते थे और तैयार वस्तुओं का आयात होता था। तो भारत क्या करता था, कच्चे माल को देता था और बहुत सारी चीज़ों को आयात करता था। व्यापार ही दूरस्थ देशों को आपस में जोड़ने का मुख्य जरिया था। यह बड़ी कंपनियों, जिन्हें बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहते हैं, के परिदृश्य पर उभरने से पहले का युग था। तो ये पहले का युग था। अब बहुराष्ट्रीय कंपनियां आ गई हैं और वो क्या कर रही हैं, वो एक देश में नहीं कई देशों में अपने व्यापार को कर रही हैं। एक बहुराष्ट्रीय कंपनी वह है जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखती है। तो यहाँ से क्वेश्चन सीधे पूछ देगा तुमको कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां क्या है, तो सीधे इसका उत्तर दे देना, जो यहाँ बताया वही ना उत्तर दोगे कि अपना दिमाग लगाओगे, अपना दिमाग मत लगाना, जो बोल रहा है वही लिख देना कि बहुराष्ट्रीय कंपनी वह है जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखता है। तो एक देश से अधिक देशों में उत्पादन करेगा या उसका मालिक होगा, वह क्या है, बहुराष्ट्रीय कंपनी है। ठीक है, तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां उन प्रदेशों में कार्यालय तथा उत्पादन के लिए कारखाने स्थापित करती हैं। ये दूसरे देशों में भी अपने कारखाने खोलती हैं, वहां पर कार्यालय बनाती हैं, वहाँ कर्मचारियों को रखती हैं, वो उसी देश के काम करवाती हैं, फिर दूसरे देश में अपना सामान बेचती है या उस देश में सामान बेचती है। तो ये है बहुराष्ट्रीय कंपनियां, जहां उन्हें सस्ता श्रम एवं अन्य संसाधन मिल सकते हैं। उत्पादन लागत में कमी करने तथा अधिक लाभ कमाने के लिए बहुराष्ट्रीय कंपनियां ऐसा करती हैं। तो यही निम्न उदाहरण पर चर्चा करोगे तो देखोगे तुम्हारा आंखों फटल के फटल रह जाएगा कि अरे बाप रे कैसे सब काम करता है यार, एकदम एक से एक तुम चीज यहाँ देख सकते हो। कब देखोगे? जब इस उदाहरण को पढ़ोगे तब। यहाँ उदाहरण को पढ़ो, बहुत बढ़िया उदाहरण दिया है, तुम्हारा आंख को ना एकदम खोल के रख देगा कि दुनिया में क्या क्या हो रहा है और तुम यहाँ कहाँ बैठ के मोबाइल चला रहे हो, वो भी दूसरे देश का मोबाइल चला रहे हो, अपना देश का मोबाइलो नहीं चला रहे हो। यहाँ देखो क्या बोल रहा है, एक बहुराष्ट्रीय कंपनी द्वारा उत्पादन का विस्तार। तो एक बहुराष्ट्रीय कंपनी जो है कैसे अपना उत्पादन करती है, देख लो कहाँ बैठल है और कहाँ कहाँ काम कर रहा है। देखो औद्योगिक उपकरण बनाने वाला एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है, एक उपकरण वो बना रहा है, तो वह जो कंपनी है वह संयुक्त राज्य अमेरिका के अनुसंधान केंद्र में अपना उत्पादों का डिजाइन तैयार करती है। तो वह मान लो कि संयुक्त राज्य अमेरिका की कंपनी है और वहां पर उसने डिजाइन बनाया, सिर्फ संयुक्त राज्य अमेरिका में बैठ के क्या बनाया, डिजाइन बनाया, बस डिजाइने बनाया है। अभी अमेरिका में बैठ के अमेरिका में डिजाइन बनाया, फिर अपना दिमाग लगाया कि अब क्या करें, अब इसको उत्पादन कर, कराएं, तो उसके पुर्जे चीन में विनिर्मित होते हैं। ये जो उपकरण बनाना वाला कंपनी था वो अमेरिका में बैठ के क्या बनाया, वहां का, वहां का, वहां डिजाइन बनाया। तो यहाँ एक और बात ध्यान दो कि ये अमेरिका कंपनी नहीं, दूसरा, दूसरे देश का भी कंपनी हो सकता है, अमेरिका में डिजाइन बनवाया, ये भी इसका मीनिंग निकाल सकते हो कि अमेरिका में क्या बनवा रहा है, डिजाइन बनवा रहा है, वहां के एक्सपर्ट लोगों से क्या बनवा रहा है, डिजाइन बनवा रहा है, और डिजाइने बस बनवाया। उसके बाद बोला कि नहीं नहीं बस छोड़ दीजिए, बस इतने आप करिए, बस इतने काफी काफी है, उसके बाद हम आपसे कोई लेना देना नहीं है। फिर चल गया वहाँ चाइना में, और चाइना में वहाँ फैक्ट्री में उसका उत्पादन करवाने लगा। कहाँ उत्पादन करवाने लगा, चाइना में जाके फैक्ट्री में उत्पादन करवाने लगा। अब क्यों करवाने लगा वो भी आगे बता रहा है कि चाइना में कहाँ लग गया, भारत में नहीं गया या दूसरा देश में नहीं गया, चाइना में कहाँ चल गया। अब उसके बाद उन्हें जहाज मिलाद करो, जो छोटा छोटा सामान बनाया, जो छोटा छोटा उपकरण बनाया, उसको जहाज मिला दिया और मैक्सिको और पूर्वी यूरोप में ले गया। मैक्सिको और पूर्वी यूरोप में लाद के ले गया कि यार अब तुम बना दिया, बस छोड़ो, तुम्हारा काम हो गया खत्म। चाइना वालों को बोला कि जो तुम उपकरण बना दिया बस भैया तुम्हारा काम खत्म हो गया, अब हम एकरा लाद के ले जाएंगे दूसरा जगह। तो कहाँ ले गया, मैक्सिको और पूर्वी यूरोप में लाद के ले गया। वहां क्या करेगा, वहां उपकरण के पुर्जों को जोड़ दिया, उपकरण का जो पुर्जा था उसको चाइना में बनवाया और बोला कि बस प्रणाम, अब आप कुछ मत करिए, बस बना दिए ना पुर्जा, अब आप स्थिर रहिए, अब हम इसको ले जाते हैं दूसरा जगह, मैक्सिको और पूर्वी यूरोप में ले गया और ले जाके वहां पर क्या किया, पुर्जा को जोड़वाया कि भैया तुम जोड़ो, पुर्जा को जोड़ दो। तो पुर्जा को जोड़ा और तैयार उत्पाद हो गया, वहां उत्पादन तैयार हुआ और उसको विश्व भर में बेचता है, बेच रहा है विश्व भर में। देखो उसका डिजाइन कहाँ बना, अमेरिका में बन गया। डिजाइन के बाद उसका उत्पादन कहाँ किया, जो कल पूजा छोटे छोटे पार्ट था उसका उत्पादन कहाँ करवाया, चाइना में। और जब वहां बन गया तो उसको जोड़ जोड़ के बड़ा उपकरण कहाँ बनाया, मतलब मेन उपकरण कहाँ बनाया, उसको मैक्सिको और पूर्वी यूरोप में ले गया। और फिर उसको जब बन गया तो बोला अरे वाह अब तो बन गया, अब क्या करें, अब बेचेंगे। तो बेचने के लिए पूरा देश में बेच रहा है, पूरा देश माने पूरा विश्व में जहां जहां उसको अनुमति मिला सगरों बेचने लगा। देख लो कितना दिमाग लगाया है।
इस बीच कंपनी के ग्राहक सेवा का, अरे अभी भारत तो छुटिए गया था, इसके बाद और दिमाग लगाया, ग्राहक सेवा, ग्राहक सेवा मैंने नहीं फोन करते कि अरे हमारी खराब हो गया, वो खराब हो गया, आ, ई टोल फ्री नंबर पे कॉल करी नहीं आता है, तो वो वाला कहाँ बैठा के रखा है, वो कॉल सेंटर बैठा के रखा है भारत में। देख लो कई देश मिला के अपना बिजनेस को क्या कर रहा है, चला रहा है, कितना दिमाग लगाया है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो, तो ये एक बहुराष्ट्रीय कंपनी जो है उसका ही कहानी एगो बताया, तो समझ में आ ही गया होगा कि क्या क्या है। तो देखो यहाँ समझाया भी है कि आखिर ये ऐसा काहे किया, तो यहाँ देख सकते हो। तो इस उदाहरण में बहुराष्ट्रीय कंपनी केवल वैश्विक स्तर पर ही अपना तैयार उत्पाद नहीं बेच रही है, बल्कि अधिक महत्वपूर्ण यह है कि वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन विश्व स्तर पर कर रही है। यानी कि वो जो बनवा रहा है उसको, उसका जो सेवा दे रहा है, सर्विस दे रहा है, वो पूरा कई देश मिला के कर रहा है। देखा बनने में कई देश लग गया और सर्विस कहाँ मिल रहा है उसको, इंडिया में कॉल सेंटर बैठा दिया, यहीं पे लोग बतियाएगा, हेलो हेलो क्या प्रॉब्लम हो गया बताइए, समझ में आ रहा है। तो ये वाला बात है। परिणामतः उत्पादन प्रक्रिया क्रमशः जटिल ढंग से संगठित हुई है, तो जटिल तो हो ही गया, ठीक है। उत्पादन प्रक्रिया छोटे भागों में विभाजित है और विश्व भर में फैली हुई है, विश्व भर में उसका पूरा फैला हुआ है। तो इस तरीके से ऊपर दिए गए उदाहरण में चीन एक सस्ता विनिर्माण केंद्र होने का लाभ प्रदान करता है। तो यहाँ से क्वेश्चन उठेगा कि चीन वहां के काहे दे दिया कि तू बनाओ, छोटे छोटे पार्ट तू बनाओ, काहे दे दिया? क्योंकि वहां के लोग काफी कुशल हैं और वो उसको बहुत आसानी से बनाते हैं, बहुत कम खर्चा में वहां पर वह सामान उसको तैयार हो जाता है। तो विनिर्माण जो वहां पे जो फैक्ट्री लगा जो बन रहा है उसको उसको काफी सस्ता में बन जा रहा है, बहुत सस्ता में बन जा रहा है, इसलिए वो चीन में बनवाता है। तो यहाँ देखोगे जो तुम जो भी तुम बड़ा बड़ा जो कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो, चाहे डेल का यूज़ कर रहे हो या फिर तुम जो भी बड़े बड़े कंपनियों का जो आ, मोबाइल यूज़ कर रहे हो जो, तो उसमें देखो कि मैन्युफैक्चर में लिखा रहेगा made in China, made in China, made in China. Maximum में देखो कि मेड इन चाइना लिखा रहता है। तो आखिर क्यों लिखा रहता है, आज तुमको पता चल गया होगा कि क्यों लिखा रहता है। तो देखोगे बड़ा बड़ा जो सामान होता है ना, उसमें भी, इसमें भी खोलोगे तो इसका पार्ट्स में कई जगह लिखा रहेगा कि मेड इन चाइना है। तो क्यों लिखा रहता है? क्योंकि वहां पर इसको आसानी से वो बनाते हैं, कम पैसों में वहां पर बन जा रहा है, तो सब लोग वही बनवा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से वहां बनवा लिया सामान। अब यूरोप, अमेरिका और यूरोप के बाजारों से अपनी निकटतम के कारण लाभप्रद है। भारत एवं अत्यंत कुशल इंजीनियर उपलब्ध हैं जो उत्पादन के तकनीकों पक्षों को समझ सकते हैं यहाँ अंग्रेजी बोलने वाले शिक्षित युवक भी हैं जो ग्राहक देखभाल सेवाएं उपलब्ध करा सकते हैं। तो यहाँ देखा ना कि लोग तो उतने ज़्यादा टैलेंटेड किस रूप में है, यहाँ का बोलता है कि टैलेंटेड है, अंग्रेजी को कुछ बोल सकते हैं, तो टैलेंटेड यहाँ बोलता है कि उत्पादन का तकनीकी पक्षों को समझ सकता है। उत्पादन में कुछ गड़बड़ी हुआ, कुछ प्रॉब्लम हुआ तो बोलेगा हेलो हेलो, तो बोलेगा यस हेलो हेलो, हम समझ गए आपका बात और आपका प्रॉब्लम को हम सॉर्ट आउट कर देंगे, प्रॉब्लम को ठीक कर देंगे। ये कौन बोल रहा है? भारत का इंजीनियर लोग बोल रहा है। तो यहाँ पर भारत में कॉल सेंटर बैठा दिया कि यहाँ तो आराम से आदमी मिल जाएगा, सस्ता सस्ता आदमी मिल जाएगा और हमारा काम कर जाएगा। तो यहाँ देख सकते हो कि बहुत सारा जो सॉफ्टवेयर बन रहा है वो भारत में भी बन रहा है। तो भारत में सॉफ्टवेयर क्यों बन रहा है? क्योंकि जो सॉफ्टवेयर डेवलपर हैं विदेश में जो सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हैं वो काफ़ी पैसा लेते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा लेते हैं। घंटा का वो मत मान लो कि दस हज़ार रुपया चार्ज करते हैं, तो इंडिया में जो एक सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहा है वो घंटा का एक हज़ार चार्ज कर रहा है। तो आदमी जो सॉफ्टवेयर विदेश में बनवाता है वो कहाँ बनवाएगा, वो फिर इंडिया में नहीं बनवाएगा। तो ये सब कैसे हो पा रहा है? वैश्वीकरण के कारण हो पा रहा है। तो यही सब यहाँ बात बता रहा है। ये सभी चीज़ें बहुराष्ट्रीय कंपनी की लागत का लगभग 50 से 60 प्रतिशत बचत कर सकती हैं। जैसे मैंने उदाहरण दिया कि अब लोग सोच रहे हैं, जो भी कंपनी है वो सोचता है कि कहाँ हमको कम दाम में अच्छा चीज़ मिल जाएगा, वो वह काम करना चाहता है। जैसे मैंने सॉफ्टवेयर का बताया कि कोई सॉफ्टवेयर है जो यदि विदेश, विदेशी आदमी विदेश में बनवा रहा है तो उसको मान लो एक लाख लग रहा है, और वो विदेशी आदमी दिमाग लगा के इंडिया में बनवाने लगेगा तो उसको दस ही हज़ार लगेगा। तो वो फिर अपना सॉफ्टवेयर विदेश में काहे बनवाएगा, इंडिया में बनवाएगा, ठीक है। तो उससे उसका दस, आ, उसका जो पैसा था वो काफी क्या हुआ, दस गुना पैसा उसका क्या हो गया, बच गया। तो वही सब बात बोल रहा है। अतः वास्तव में सीमाओं के पार बहुराष्ट्रीय उत्पादन प्रक्रिया के प्रसार से असीमित लाभ हो सकता है। जरूर लाभ है और मजा भी ले रहा है सब विदेशी लोग, ठीक है। तो यहाँ पर यही सब तुम्हारा लिखा हुआ है और इसमें यही सब पढ़ना है। तो चलिए अपने नए टॉपिक की ओर। तो नया टॉपिक क्या करता है, विश्व भर के उत्पादन को एक दूसरे से जोड़ना। जो विश्व में उत्पादन हो रहा है उसको एक दूसरे से जोड़ना, लिंक करना कैसे वैश्वीकरण के कारण आसान हो गया है। तो चलो यहाँ हम लोग क्वेश्चन भी देखते जाएंगे, आंसर भी देखते जाएंगे, पढ़ते भी जाएंगे, मजा भी लेते जाएंगे और सब करेंगे। पहले पहले अपना मन तो लगाओ पढ़ने में, तभी ना होगा सब कुछ। यहाँ देखो, सामान्यतः बहुराष्ट्रीय कंपनियां उसी स्थान पर उत्पादन इकाई स्थापित करती है जो बाजार के नजदीक हो, जहां कम लागत पर कुशल और अकुशल श्रम उपलब्ध हो और जहां उत्पादन के अन्य कारकों की उपलब्धता सुनिश्चित हो। तो भैया इसको पढ़ लिए और पढ़ के इसको समझ में नहीं किए। अरे समझो कि ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन आया है तुमको, और जब क्वेश्चन आएगा तो इसका उत्तर यहीं पर तुमको मिल जाएगा।
तो यहाँ क्या पूछेगा एग्जाम में, पूछ सकता है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां किस स्थान पर उत्पादन का इकाई स्थापित करना पसंद करेंगी, या वहां पर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट चीज होने चाहिए जहां पर बहुराष्ट्रीय कंपनियां अपना इकाई या फिर बोलेंगे अपना उत्पादन इकाई खोलना चाहेंगी। तो देखो वहां तो पढ़ा दिया, अब आंसर करो, पढ़े हो तो बताओ, पढ़े तो हो लेकिन आधा दिमाग यहाँ रहता है, आधा दिमाग उन्हें रहेगा, आधा दिमाग उन्हें रहेगा, तो क्या बुझाएगा। अरे भाई जब तुम मोबाइल से पढ़ रहे हो, इंटरनेट से पढ़ रहे हो, तो पूरा फोकस होना चाहिए, और फोकस के लिए जब कोई क्वेश्चन करे तो आंसर भी करना चाहिए। तो यहाँ देख सकते हो वैसी जगह खोलेंगी जो बाजार के नज़दीक हो, मतलब जो उत्पादित माल है उसको जहां बेचा जा सके नज़दीक हो, साथ ही जहां कम लागत पर कुशल और अकुशल श्रम उपलब्ध हो, जहां कम लागत पे अच्छे अच्छे आदमी मिल जाए जो कि काम कर सके, जहां उत्पादन के अन्य कारक की उपलब्धता सुनिश्चित हो और उत्पादन के लिए जो सामान चाहिए वह भी मिल सके। यही सब लिख देना। और क्या करना रहता है एग्जाम में, कोई भारी भारी क्वेश्चन आता है नहीं, ये इसमें बहुत एसएसटी में बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन आता है, लेकिन तुम पढ़े रहोगे तभी तो उसका उत्तर दे सकोगे। यहाँ देखना, साथ ही बहुराष्ट्रीय कंपनियां सरकारी नीतियों पर भी नजर रखती हैं। इतना सब तो चीज होना ही चाहिए, सरकारी नीति पर भी वो नजर रखेंगी, उन, उनकी हितों का देखभाल करती हैं। आप बाद में इस अध्याय में सरकारी नीतियों के बारे में और अध्ययन करेंगे, तो इसके बारे में आगे पढ़ेंगे। तो मतलब सरकारी नीतियों का भी ख्याल रखते हुए वो क्या करती हैं, स्थापना करती हैं अपने उत्पादन इकाइयों को। लिख दोगे आंसर, आंसर याद हो गए, एकदम आंसर याद देना और पूरा नंबर ले आना, ठीक है। तो इतना बढ़िया से पढ़ा रहे हैं तो उसको तुम यूज करो अपने एग्जाम के लिए। यहाँ देखो, इन परिस्थितियों को सुनिश्चित करने के बाद ही बहुराष्ट्रीय कंपनियां उत्पादन के लिए कार्यालयों कारखानों की स्थापना करती हैं। सब देख लेगा पहले, सब एकदम निरीक्षण करेगा, पूरा झांक ताक पूरा देखेगा, कई साल तक वहां पर क्या करेगा, पूरा सर्वेक्षण करेगा, उसके बाद जाके इकाई लगाएगा। ऐसे नहीं कि फार्चून का दुकान है, गए एगो पाँच सौ रुपया में रूम ले लिए और चार गो इधर लगा दिए रैक और जाके सामान रख दिए और आइए भैया आइए भैया, ऐसे नहीं करेगा। बहुत विधि विधान से ये सब काम करेगा, मतलब बहुत सर्वेक्षण करेगा कि वहां पर उसको प्रॉफिट मिलेगा कि नहीं। सबसे पहला चीज क्या है, माल है, उसी के बाद कुछ है, पैसा है तो सब कुछ है और नहीं है तो कुछ नहीं है। परिसंपत्तियों जैसे भूमि, भवन, मशीन और अन्य उपकरणों की खरीद में व्यय की गई मुद्रा को निवेश कहते हैं। अब नया क्वेश्चन यहाँ पर आ गया कि निवेश किसे कहते हैं। तो निवेश किसे कहते हैं, जैसे कि यहाँ देख सकते हो जो यहाँ पर इकाई लगा रहा है उसके लिए भूमि खरीदेगा, भवन, मशीन, अन्य उपकरण।
सारा चीज खरीदेगा ना, तो इसी को क्या बोलते हैं, निवेश कहते हैं। तो तुम भी जैसे कि कुछ चीज में निवेश करते हो और निवेश करके क्या चाहते हो, फायदा चाहते हो, ठीक है। तो यहाँ पढ़ाई भी तुम्हारा एक निवेश है, इस तरीके का नहीं निवेश है, लेकिन यह एक निवेश है जो तुम टाइम दे रहे हो, तो जितना ज़्यादा पढ़ोगे उतना ज़्यादा नंबर मिलेगा। तुम क्या निवेश कर रहे हो, तुम अपना समय को निवेश कर रहे हो, अपना समय को वहां पर लगा रहे हो। लेकिन एग्जाम में ही मत लिख देना कि हम खूब पढ़े और सर जी हमको बताएं कि ये निवेश है मेरा, नंबरवा दे दीजिए हमको, तो नंबरवा जाके जीरो लड्डू ला देंगे और मार लड़ोगे, फिर बोलोगे सर सिखाए थे हमको, गलती फलती पढ़ा दिए। ये सब मत लिख देना, यहाँ लिखना ये वाला निवेश। समझाने के लिए जो बात बोला जाता है वो समझने में सीखो, उसको एग्जाम में जाके मत लिख देना। बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को विदेशी निवेश कहते हैं। कोई भी निवेश इस आशा से किया जाता है कि ये परिसंपत्तियां लाभ अर्जित करेंगे। अरे भैया काहे के लिए वो निवेश कर रहा है, इसलिए ना कर रहा है कि वो चाहता है कि उसको लाभ मिले। तो यहाँ पर देख सकते हो बहुराष्ट्रीय कंपनी द्वारा किए गए निवेश को क्या कहते हैं, तो विदेशी निवेश कहते हैं। निवेश किसे कहते हैं, तो यहाँ पर जो बहुत सारा सामान को खरीदने मुद्रा जो व्यय होता है उसे निवेश कहते हैं। देखा, तीन चार क्वेश्चन तो तुम्हारा यहीं से हो गया। तो ये निवेश काहे के लिए करेगा, पैसा कमाने के लिए। हाँ बहुत अच्छा, ये पैसा कमाने के लिए करेगा, लाभ के लिए निवेश करेगा, ताकि वो पैसा जितना लगा उससे ज्यादा उसको लाभ हो। कभी-कभी बहुराष्ट्रीय कंपनियां इन देशों की स्थायी कंपनियों के साथ संयुक्त रूप से उत्पादन करती हैं। संयुक्त उत्पादन से स्थानीय कंपनी को दोहरा लाभ होता है। पहला, बहुराष्ट्रीय कंपनियां अतिरिक्त निवेश के लिए धन प्रदान कर सकती हैं, जैसा कि तीव्र उत्पादन के लिए मशीनें खरीदने के लिए। दूसरा, बहुराष्ट्रीय कंपनियां उत्पादन की नवीनतम प्रौद्योगिकी अपने साथ ला सकती है। अब मान लो कि हमारे देश में कोई कंपनी है, जैसे कि मारुति एक कंपनी था, तो सुजुकी आया विदेश से और वह क्या कर दिया, टाई कर लिया, तो मारुति सुजुकी बन गया। ठीक इस तरीके से हीरो कैसा कंपनी है, अरे हीरो हड़ हाँ हीरो, हीरो और होंडा, पहले बोलता था हीरो होंडा मिलल बा, हीरो होंडा, तो हीरो होंडा मिलल बा, तो हीरो अलगे है और होंडा अलग है। लेकिन 50 साल पुराना आदमी से पूछोगे कि हीरो होंडा का बा, तो बोले कि हीरो होंडा हमरो मिलल हले शादी में, ठीक है। तो हीरो होंडा, तो हीरो अलग है, होंडा अलग है, लेकिन पहले ये क्या था, एक था। इसका मतलब हीरो यहाँ का कंपनी है, होंडा बाहर का कंपनी था, उसने निवेश किया और हीरो और होंडा हो गया। या इसका मैं एक समझाने के लिए बोल रहा हूँ, इसके अंदर क्या बात था वो तो मुझे नहीं पता है, लेकिन इस तरीके से एक था देसी कंपनी, एक है विदेशी कंपनी, और दोनों मिलाकर के फिर क्या करते हैं, धंधा व्यापार करते हैं, दोनों मिलाकर प्रोडक्शन करते हैं। लेकिन क्या अभी हीरो और होंडा एक साथ है? नहीं, अभी हीरो के अलग शोरूम है, होंडा के अलग शोरूम है। तो तुमको कौन वाला पसंद है, होंडा के हीरो? बताना कि कौन वाला पसंद है गाड़ी, होंडा उड़ाते हो कि हीरो उड़ाते हो? तो यहाँ देखना, तो यहाँ से क्वेश्चन सीधा सीधा आ जाएगा कि जब बहुराष्ट्रीय कंपनियां स्थानीय कंपनियों के साथ, यहाँ जो कंपनी है ना उसके साथ मिलके काम करती हैं, टाई अप करती हैं, तो उससे क्या फायदा होता है? बताइए क्या फायदा होता है, जल्दी बताइए। ऐसे पूछेगा तो तुम बोलना कि अरे हमारा सब पढ़ा के रखे हैं सब कुछ, खटा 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 मार देंगे, तुरंत हम लिख देंगे। तो देखो पहला यहाँ लिखता है कि पहला क्या फायदा है, तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां अतिरिक्त निवेश के लिए धन प्रदान करती हैं। तो यहाँ मान लो कि जो कंपनी है उसको और अधिक धन मिलेगा, जैसा कि तीव्र उत्पादन के लिए मशीन खरीदने के लिए इसे धन उत्पादन करेगा तो कंपनी एकदम बमबमा जाएगा, एकदम कंपनी ढेरे कमाने लगेगा, है ना। तो फायदा हुआ कि नहीं हुआ? ये पहला फायदा हुआ। दूसरा, बहुराष्ट्रीय कंपनियां उत्पादन की नवीनतम प्रौद्योगिकी, मतलब नया नया टेक्नोलॉजी ला के दे देगा, तो उससे भी दोहरा फायदा हो जाएगा। तो इस तरीके से या इस कारण से ही जो देसी कंपनियां हैं वो बहुराष्ट्रीय कंपनी के साथ साझा करती हैं और ढेरे फायदा कमाता है भैया। तो इस तरीके से कभी-कभी अब देखोगे कि यहाँ मारुति सुजुकी है, मारुति सुजुकी, मारुति सुजुकी सिर्फ नाम रह गया है, अब ये सीधा सीधा कंपनी सुजुकी का हो गया है, यह भी तुम जानते होगे। तो यहाँ पर देखना, लेकिन बहुराष्ट्रीय कंपनियों का निवेश का सबसे आम रास्ता स्थानीय कंपनियों को खरीदना और उसके बाद उत्पादन का प्रसार करना है। तो वो जो क्वेश्चन था वो हट गया, अब नया बात बताने लगा, अब उसी में मत लपेट देना। यहाँ बोल रहा है क्या कि आम कंपनियों को खरीदना और उसके बाद उत्पादन का प्रसार करना। बहुराष्ट्रीय कंपनी चाहता है कि जो सिंपल कंपनी को खरीद ले और उसका उत्पादन का प्रसार करे। अपार संपदा वाली बहुराष्ट्रीय कंपनियां यह आसानी से कर सकती हैं। उदाहरण के लिए एक बहुत बड़ी अमेरिकी बहुराष्ट्रीय कंपनी कारगिल फूड्स ने परख फूड्स जैसी छोटी भारतीय कंपनी को खरीद लिया। ले ई का हुआ, ई वाला बतवा याद रखना। अगर एग्जाम में पूछ देगा कि कारगिल फूड्स कहाँ का कंपनी था, तो अमेरिका का बहुराष्ट्रीय कंपनी था। अरे कारगिल फूड्स कहाँ के था, तो बोलना कि अमेरिका के था। का था, बहुराष्ट्रीय कंपनी था, तो क्या किया, तो आंसर कर देना कि परख नामक फूड्स जो कि भारत का एक छोटे मोटे कंपनी था उसको जाके खरीद लिया। क्या खरीद लिया रे भाई, बहुत अमीर है, क्या नहीं खरीद सकता है। हो गया याद, बुझा गया। तो ऐसे पढ़ोगे ना बउआ तब नंबर आएगा, नहीं तो कैसे नंबर आएगा। ऐसे हबड़ा भी हबड़ा भी ऐसे पढ़ोगे तो कहाँ नंबर आएगा, बढ़िया से पढ़ो। तो यहाँ देखना, परख फूड्स ने भारत के विभिन्न भागों में एक बड़ा विपणन तंत्र तैयार किया था। तो परख फूड छोटा सा फूड का क्या था, वो एक छोटा सा कंपनी था जो कि बड़ा अच्छा यहाँ पर बाजार तैयार किया था, जहाँ उसने ब्रांड काफी प्रसिद्ध थे, उसका ब्रांड भी प्रसिद्ध था। परख फूड्स के चार तेल शोधक केंद्र भी, भी थे, जिस पर अब कारगिल का नियंत्रण हो गया। अब कारगिल 50 लाख पैकेट प्रतिदिन निर्माण करने की क्षमता के साथ भारत में खाद्य तेलों की सबसे बड़ी उत्पादक कंपनी है। तो परख को किसने अपने कब्जे में ले लिया? तो कारगिल ने। तो अब जबरदस्ती ले लिया नहीं है, जबरदस्ती नहीं है, यहाँ परख फूड के मन से ही ऐसा हुआ होगा। वास्तव में कई शीर्षस्थ बहुराष्ट्रीय कंपनियों की संपत्ति विकासशील देशों की सरकारें संपूर्ण बजट से भी अधिक है। ये देख लो, जो विकासशील देश का उसका संपूर्ण बजट जो होता है एक साल का, उससे भी ज्यादा बहुराष्ट्रीय कंपनियों का है यहाँ पर संपत्ति है। ऐसी अपार संपत्ति वाली बहुराष्ट्रीय कंपनियों की शक्ति और प्रभाव पर विचार करें। तो ये भी बात एक बोल रहा है। तो यहाँ क्वेश्चन है, नहीं नहीं क्वेश्चन जहां जहां आएगा जहां क्वेश्चनिया देंगे और तुम आंसरिया देना, ठीक है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां एक अन्य तरीके से उत्पादन नियंत्रण करती हैं। विकसित देशों की बहु बहुराष्ट्रीय कंपनियां एक अन्य तरीके से उत्पादन नियंत्रण करती हैं। यह कैसे करती हैं? तो विकसित देशों की बहु बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां छोटे उत्पादकों को उत्पादन का ऑर्डर देती हैं। समझ में आ रहा है? तो एक और तरीका है जिसे बहुराष्ट्रीय कंपनी क्या करता है, लाभ कमाता है, या बोलेंगे कि उत्पादन को नियंत्रण करता है। तो जो छोटे छोटा कंपनी है उसको जाके ऑर्डर दे दिया कि बनाओ रे बनाओ, तो इसे बनाएगा। तो छोटकन जो है बेचारा बोलेगा हाँ बनाते हैं, तो बोलेगा वस्त्र, जूते, चप्पल एवं खेल के सामान ऐसे उद्योग हैं जहां विश्व भर में बड़ी संख्या में, बड़ी संख्या में क्या है, अरे कहाँ गया जी, अरे ये तो जींस है, ये देखो एक नंबर जींस है, ठीक है। हाँ, छोटे उत्पादकों द्वारा उत्पादन किया जाता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों को इन उत्पादों की आपूर्ति की जाती है, फिर इन्हें अपने ब्रांड नाम से ग्राहकों को बेच देती है। ले ये ये है, इतना बुड़बक बन गए। कैसे बुड़बक बन गए कि बनाएगा छोटका कंपनी वाला, ब्रांड ठप्पा मार देगा, ये देखो, और बड़का कंपनी उसको बेचेगा और तुम बुड़बक बन जाओगे, है ना। ऐसा भी हो रहा है दुनिया में। तुम बोलोगे तुम तो ब्रांडेड पढ़ रहे हो, ब्रांडेड, और ब्रांडेड है नहीं, उसको छोटकी कंपनियां बना रहा है और बड़ा कंपनी क्या कर दे रहा है, खाली ठप्पा मार दे रहा है ब्रांड का। ऐसा भी हो रहा है। फिर इन्हें अपने ब्रांड नाम से ग्राहकों को बेचती है। इन बड़ी कंपनियों में दूरस्थ उत्पादकों के मूल्य, गुणवत्ता, आपूर्ति एवं श्रम शर्तों का निर्धारण करने की प्रचंड क्षमता होती है। देख लो कैसे कैसे बिक रहा है सामान। इस प्रकार हम देखते हैं कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां कई तरह से अपने उत्पादन कार्य का प्रसार कर रही हैं। तो कई तरीके से उत्पादन कार्य का प्रसार कर रही हैं। क्या किया, वह जो है दूसरा जो कंपनी है उससे साझा कर लिया, या दूसरा छोटा छोटा कंपनियों को खरीद लिया, या छोटा छोटा लोगों से काम करवाने लगा। तो यह भी क्वेश्चन हो जाएगा तुमसे कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां किन किन तरीके से उत्पादन का प्रसार कर रही हैं। आ गया एगो क्वेश्चन, तो इसका आंसर तो हो गया, ठीक है, ये सब लिख देना। तीन जो बताया, विश्व के कई देशों की स्थानीय कंपनियों के साथ पारस्परिक संबंध स्थापित कर रही हैं। स्थानीय कंपनियों के साथ साझेदारी द्वारा आपूर्ति के लिए स्थानीय कंपनियों का इस्तेमाल करके और स्थानीय कंपनियों के निकट प्रतिस्पर्धा कर अथवा उन्हें खरीद कर बहुराष्ट्रीय कंपनियां दूरस्थ स्थानों से उत्पादन पर अपना प्रभाव जमा रही हैं। तो यहाँ देखो अलगे से यहाँ पर पूरा लिख दिया है, वही लिख देना। तो लिख रहा है दूर दूर स्थानों पर फैला उत्पादन परस्पर संबंधित हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यही सब बात है। तो एकदम बुझाइए गया होगा तुमको, इसीलिए यहाँ पर जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये क्वेश्चन और आंसर के साथ पढ़ा रहा हूँ। तो ये क्वेश्चन आंसर यदि पढ़ोगे तो तुम्हारा दिमाग एकदम खुल जाएगा, और दिमाग खुल जाएगा तो तुम्हारा, है ना, दिमाग खुल जाएगा तुम्हारा, तो तुम आंसर कर सकते हो आसानी से। यहाँ पर देखो क्या लिख रहा है, यहाँ एक अमेरिकी कंपनी फोर्ड मोटर, फोर्ड के कार तुम सुने होगे, फोर्ड के कार बड़ी कम बिक रहा है यहाँ पर, क्यों बिक रहा है वो तुम पता करना कि कहा फोर्ड के कार कम बिक रहा है इंडिया में, लेकिन एक नंबर ब्रांड है, इसका कार में बैठोगे ना तो मजा आ जाएगा एकदम। तो बोल रहे फोर्ड कैसा कंपनी है, विदेशी कंपनी है। तो फोर्ड जो है उसके बारे में यहाँ पर कुछ बताया गया है, फोर्ड कंपनी के बारे में, कार का कंपनी है। देखो तो यहाँ पर कार वगैरह बना रहा है, ठीक है। एक अमेरिकी कंपनी फोर्ड मोटर्स विश्व के 26 देशों में प्रसार के साथ विश्व की सबसे बड़ी मोटर गाड़ी निर्माता कंपनी है। जो जो बोल रहे हैं यहाँ वही वाला बात याद कर लो, और दिमाग एक्स्ट्रा इधर उधर लगाने का नहीं जरूरी। तो बोलेगा कि विश्व की सबसे बड़ी मोटर गाड़ी निर्माता कंपनी कौन है, तो बोल देना फोर्ड है, जो यह लिखा है वही वाला बोल देना, ठीक है, फोर्ड मोटर्स है। फोर्ड मोटर्स उन्नीस सौ पंचानवे में भारत आए। नया क्वेश्चन, फोर्ड मोटर कब आई भारत में, तो आंसर कर देना उन्नीस सौ पंचानवे में भारत आई है। उन्नीस सौ पंचानवे पैदा भी नहीं लिए होगे उस समय आई है। और चेन्नई के निकट, चेन्नई के निकट एक हजार कितना लिखल है, एक हजार सात सौ, बहुत बढ़िया, एक हजार सात सौ करोड़ रुपए का निवेश करके एक विशाल संयुक्त संयंत्र की स्थापना की है। सोच लो एक हजार सात सौ माने कितना हुआ, अरे बुड़बक सत्रह सौ हुआ, वो कितना हुआ, सत्रह सौ करोड़ रुपया हुआ बबुआ, सत्रह सौ रुपया नहीं है, सत्रह सौ करोड़ रुपया का निवेश किया। अब निवेश मतलब तो तुमको समझ में आ गया, निवेश मतलब समझ में आ गया कि इतना रुपया वहां लगाया और वहां जमीन खरीदा, भूमि खरीदा, और फिर वहां पर पूरा मशीन खरीदा, पूरा पूरा एकदम यूनिट बैठाया, तो उसमें जो पैसा लगा उसी को निवेश करेंगे, कहेंगे। तो ये विदेशी निवेश हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। निवेश करके एक विशाल संयंत्र की स्थापना के काहे ला किया? अरे भाई मोटर गाड़ी बनाने के लिए किया। भारत में जीपों एवं ट्रकों के प्रमुख निर्माता महिंद्रा एंड महिंद्रा के स्कॉर्पियो पे घूमे हो ना, तो स्कॉर्पियो कौन महिंद्रा के है, के सहयोग से स्थापित किया। तो नया क्वेश्चन आ गया, बोलेगा कि जो फोर्ड मोटर ने स्थापना किया अपना यूनिट का, तो किसके मदद से किया? एकदम धक्का धक्का लिख देना कि महिंद्रा एंड महिंद्रा, महिंद्रा एंड महिंद्रा। नहीं याद आएगा तो याद करना कि अरे सर बोले थे स्कॉर्पियो में घूमे हो कि नहीं घूमे हो, तो स्कॉर्पियो महिंद्रा के है ना, तो लिख देना महिंद्रा एंड महिंद्रा के सहयोग से स्थापित किया। वर्ष 2017 तक फोर्ड मोटर्स भारतीय बाजारों में अट्ठासी हजार कारें बेच रही थी। 2017 में बता रहा है, जबकि एक लाख इक्यासी हजार कारों का निर्यात भी भारत से दक्षिण अफ्रीका, मैक्सिको, ब्राजील और संयुक्त राज्य अमेरिका किया गया। ठीक है, आयात नहीं किया गया, निर्यात किया गया, यहाँ बनाया गया और विभिन्न देशों में यहीं से बना के बेच दिया गया। तो कहाँ कहाँ किया गया ये क्वेश्चन आएगा, मान लो तो लिख देना दक्षिण अफ्रीका, मैक्सिको, ब्राजील, संयुक्त राज्य अमेरिका में भेज दिया। अब बोलेगा कंपनी विश्व के दूसरे देशों में अपना संयंत्र के लिए फोर्ड इंडिया का विकास पुर-, विकास पुर्जा आपूर्ति केंद्र के रूप में करना चाहती है। तो ठीक है, करो, क्या मतलब है तुमको, तो मतलब है क्वेश्चन आंसर से, यहाँ ज्यादा दिमाग मत लगाना, ठीक है। अब देखो विदेशी व्यापार और बाजारों का एकीकरण, ये हमारा नया टॉपिक है, टॉपिक याद रखना, नया टॉपिक है। तो तुम लोग को इंटरेस्ट आ रहा है पढ़ने में, यदि आ रहा है तो कमेंट में मार देना, फिर लाइकवा दबा देना, हाँ समझ गया है। और क्वेश्चन आंसर बहुत अच्छे से पढ़ो, ये मजाक नहीं चल रहा है, बहुत सीरियस है, क्योंकि यहाँ पर जो भी क्वेश्चन आंसर हैं वो एग्जाम में पूछे जाएँगे। तो कहते इंटरेस्ट नहीं आ रहा है सर, इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, आप ऐसा पढ़ा रहे हैं कि आप सूत जा रहे हैं, निंद्रा में लग रहे हैं, ऐसी तुम बतियाते थे ना कमेंट में। तो अभी नींद आ रहा है कि जागल है तुम लोग? नींद आता है तो पानी छिड़क लो मुंह में, ऐसे ऐसे पानी छिड़क लो तो नहीं नींद आएगा, याद रखना। लंबे समय से विदेश व्यापार विभिन्न देशों को आपस में जोड़ने का मुख्य माध्यम रहा है। इतिहास में अपने भारत और दक्षिण एशिया को पूर्व और पश्चिम के बाजारों से जोड़ने वाले व्यापार मार्गों और इन मार्गों से होने वाले गहन व्यापार के बारे में पढ़ा होगा। तो इतिहास में पढ़े हो बहुत सारा जो रूट है जिससे कि व्यापार मेन रूप से होता है उसके बारे में पढ़ाया गया था तुम लोग को। आपको यह भी याद होगा कि व्यापारिक हितों के कारण ही व्यापारिक कंपनियां जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी भारत की ओर आकर्षित हुई।
आखिरकार विदेशी व्यापार का बुनियाद कार्य क्या है? तो इस तरीके से तुम्हें याद होगा कि जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आया था और पूरा कैप्चर कर लिया, और यहाँ पर तुमको पता होगा कि कै साल तक हमारा देश क्या रहा, गुलाम रहा। सरल शब्दों में कहा जाए तो विदेशी व्यापार घरेलू बाजार अर्थात अपने देश के बाजार से बाहर के बाजारों में पहुंचने के लिए उत्पादकों को एक अवसर प्रदान करता है। उत्पादक केवल अपने देश के बाजारों में ही नहीं बल्कि अपने उत्पाद नहीं बेच सकते हैं, बल्कि विश्व के अन्य देशों में के बाजारों में भी प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं। तो यही बात तो शुरू से पढ़ रहे हैं हम लोगों ने कि यहाँ जब उत्पादन होगा तो इसको बाहर हम लोग बेच सकते हैं, बाहर के माल को जैसे यहाँ आता है तो बाहर भी यहाँ पर बेचा जा सकता है, हम लोग प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं। इसी प्रकार दूसरे देशों में उत्पादित वस्तुओं के आयात से खरीदारों के सक्षम उन वस्तुओं के घरेलू उत्पादन के अन्य विकल्पों का विस्तार हो रहा है। पढ़ा कर रहा है, ये सब तो सब पढ़ल हुआ है। यहाँ देखना, भारत में चीन के खिलौने, तो यहाँ चीन से तो सब लोग बहुत खफा है, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो कि चीनी है, या फिर बोलो कि चीन में ही कंपनियां बैठा दिया है। जैसे अमेरिका का कंपनी है तो निर्माण के लिए कहाँ बैठा दिया है, चीन में। तुम जितना भी अपना कंप्यूटर इधर उधर जो भी सामान देखोगे, जैसे कैमरा हो गया तो उसमें देखोगे made in China, made in China, made in China तुमको देखने को मिलेगा। कहीं भी मेड इन अमेरिका तुमको बहुत कम देखने को मिलेगा। तो आखिर ऐसा क्यों था? तुमको याद था कि वहाँ के बहुत कुशल कारीगर मिल जा रहे हैं कम पैसे में, इसलिए कंपनियां वहाँ पर क्या कर रही हैं, अपना यूनिट बैठा रही हैं और वहाँ पर प्रोडक्शन का काम हो रहा है। तो चीन के विनिर्म-, विनिर्माताओं को भारत में खिलौने निर्यात करने का एक अवसर पता चलता है, जहां खिलौने अधिक मूल्य पर बेचे जा रहे हैं। वे भारत को खिलौने निर्यात करना आरंभ करते हैं। अब भारत में खरीदारों के पास भारतीय और चीनी खिलौनों के बीच चयन करने का विकल्प है। अब देखो, भारत के लोग भी खिलौने बनाकर बेच रहे हैं और चीन से भी निर्यात किया गया, यानी चीन निर्यात किया, भारत आयात किया। तो इस प्रकार से अब दोनों खिलौने तुम्हारे सामने हैं। अब यहाँ का ग्राहक जो है वो बड़ा चतुर है, उसको एकदम पैसे देखे, खाली पैसा, अरे भैया कौन सस्ता कौन सस्ता, बस वही यहाँ का लोग देखता है। वहाँ का क्वालिटी भी बहुत लोग देखते हैं, लेकिन यहाँ सस्ता वाला बात बहुत बढ़िया है, एकदम सस्ता मिल जाए ना तो तुरंत लपक लेगा, दौड़ जाएगा। तो यही वाला यहाँ बात है। तो भारत में खरीदारों के पास भारतीय और चीनी खिलौनों के बीच चयन करने का विकल्प है, यानी अब प्रतिस्पर्धा हो गया। भारतीय खिलौना और चीनी खिलौना के बीच क्या हो गया, प्रतिस्पर्धा हो गया। भारतीय बाजारों में अधिक लोकप्रिय हो गया कौन, चीनी खिलौना भारतीय बाजार में क्या हो गया, अधिक क्या हो गया, लोकप्रिय हो गया। एक वर्ष में ही खिलौनों की 70 से 80% दुकानों में भारतीय खिलौनों का स्थान चीनी खिलौनों ने ले लिया। अब भारतीय बाजारों में क्या बोल रहा है जी, खिलौना पहले की तुलना में सस्ते हैं। तो यही बोल रहा है यहाँ क्या हो रहा है। अरे भैया क्या हो रहा है यहाँ पर, व्यापार के कारण चीनी खिलौने भारत के बाजारों में आए। भारतीय और चीनी खिलौनों के प्रति स्पर्धा में चीनी खिलौने बेहतर साबित हुए। भारतीय खरीदारों के समक्ष कम कीमतों पर खिलौने के अपेक्षाकृत अधिक विकल्प है। इससे चीनी के खिलौने निर्माताओं को अपना व्यवसाय फैलाने के लिए एक अवसर प्राप्त होता है। इसके विपरीत भारतीय खिलौना निर्माताओं को हानि होती है क्योंकि उनका खिलौना कम बिकता है। नहीं बुझाया? अरे ये भी नहीं बुझा रहा है। अरे हिंदी लिखा हुआ है, फारसी लिखा हुआ है, तुमको नहीं बुझा रहा है। ध्यान दोगे तब ना बुझाएगा। ये सब क्या पढ़ाना है, ये सब जो मास्टर पढ़ाएगा वो मास्टर बकलेल है कि क्या पढ़ा रहा है, बेकार बेवकूफ बना रहा है। अरे सिंपल सा बात है, चीनी खिलौना आया भारत, और भारत का लोग, भारत का जो उद्योग, जो छोटा छोटा उद्योग बना के खिलौना बनाता है, वो लोग भी बाजार में उतारा अपना खिलौना। तो भारतीयों को चीनी खिलौना ज़्यादा पसंद आया। अब चीनी खिलौना ज़्यादा पसंद आया, ज़्यादा सस्ता था, इस कारण से यहाँ चीनी खिलौना का क्या हो गया, राज हो गया। और भारतीय खिलौना बाजार से क्या हो गया, साफ हो गया। तो जहाँ उद्योग धंधा बैठाया था छोटे छोटे व्यापारी लोग, उसका धंधा क्या हो गया, चौपट हो गया। यही वाला बात बता रहा है। तो अब देखिएगा आगे हम लोग अपने सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, और ये क्या है, वैश्वीकरण क्या है। तो पहले भी मैंने वैश्वीकरण क्या है शुरू में ही पढ़ा दिया, लेकिन अब यहाँ पर हम लोग धीरे धीरे इसको और खुल के पढ़ेंगे और बातों को देखेंगे। तो यहाँ बोल रहा है विगत दो तीन दशकों से अधिकांश बहुराष्ट्रीय कंपनियां विश्व में उन स्थानों की तलाश कर रही हैं जो उनके उत्पादन के लिए सस्ते हों। तो भैया ये बहुराष्ट्रीय कंपनियों का ही तो चांदी है, उन्हीं का चांदी है, इतना पैसा है, इतना पैसा है, पूछबे मत करो, तुम्हारा और हमारा थोड़े ना चांदी है। तो वे क्या कर रहे हैं, और प्रॉफिट उनको चाहिए, और प्रॉफिट चाहिए, तो उसके लिए क्या कर रहे हैं, अलग अलग देश उजा रहे हैं। तुम जाओगे कहाँ, एक मोहल्ला से दूसरा मोहल्ले को दुकान खोलना है तो खोजने जाओगे कि जा रहे हैं आज दुकान खोलना है एगो फार्चून के, तो मार यही मोहल्ले में जाके दुकान खोजोगे। लेकिन देख लो तुम मोहल्ला में जाके दुकान खोलोगे, खोजोगे, और ये पूरा देश से खोज रहे हैं, कौन देश में जाए व्यापार करने के लिए, सोच लो कितना अंतर है। इन देशों के बहु-, में बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हो रही है, साथ ही साथ विभिन्न देशों के बीच विदेश व्यापार में भी तीव्र वृद्धि हो रही है। तो होगा ही, विदेश व्यापार का एक बड़ा भाग बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा नियंत्रित है।
जैसे भारत में फोर्ड मोटर्स का कार संयंत्र केवल भारत के लिए ही कारों का निर्माण नहीं करता। शुरू हम लोगों ने देखा था वो बॉक्स में कि यह भारत में सिर्फ निर्माण नहीं कर रहा है, बहुत यहाँ पर जो निर्मित हो रहा है कार उसको दूसरे देशों में भी बेच रहा है, बल्कि वह अन्य विकासशील देशों को कारें और विश्व भर में अपने कारखानों के लिए कार पुर्जे का भी निर्यात कर रहा है। पूरा दिमाग लगाया है कैसे प्रॉफिट कमाना है, ज्यादा से ज्यादा कैसे प्रॉफिट कमा लेना है। इसी प्रकार अधिकांश बहुराष्ट्रीय कंपनियों के क्रियाकलाप में वस्तुओं और सेवाओं का बड़े पैमाने पर व्यापार शामिल होता है। तो ये सारा चीज तो तुम्हें अब पता ही है। अब देखोगे अधिक विदेश व्यापार और अधिक विदेश निवेश के परिणाम स्वरूप विभिन्न देशों के बाजार एवं उत्पादनों में एकीकरण हो रहा है। एकीकरण भी हो रहा है और नुकसान भी हो रहा है, तो नुकसान वाला आगे पढ़ाया गया है। विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया ही वैश्वीकरण है। तो ये वाला तुम जो है सो याद रखना, इसी को एग्जाम में लिख देना वैश्वीकरण क्या है, तो यही लिखना कि विभिन्न देशों के बीच जो परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया हो रही है उसी को क्या बोल देंगे, वैश्वीकरण कहेंगे। बहुराष्ट्रीय कंपनियां वैश्वीकरण की प्रक्रिया में मुख्य भूमिका निभा रही हैं। विभिन्न देशों के बीच अधिक से अधिक वस्तुओं और सेवाओं, निवेश और प्रौद्योगिकी का आदान प्रदान हो रहा है, जो कि किसके द्वारा हो रहा है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का के द्वारा हो रहा है। विगत कुछ दशकों की तुलना में विश्व के अधिकांश भाग एक दूसरे के अपेक्षा के अधिक संपर्क में आए हैं। आएंगे ही, क्यों नहीं आएंगे, जब व्यापार संबंध बढ़ रहा है, उनमें एकीकरण हो रहा है, हर तरीके से जो कंपनियां हैं वो फायदा उठा रही हैं, यहाँ के लोगों को सेवा मिल रहा है, तो आपस में संबंध तो बनेगा ही बनेगा। वस्तुओं, सेवाओं, निवेशों और प्रौद्योगिकी के अतिरिक्त विभिन्न देशों को आपस में जोड़ने का एक और माध्यम हो सकता है। तो जैसे मैंने क्या बताया, वस्तुओं के द्वारा बहुराष्ट्रीय कंपनियां वस्तुएं बना रही हैं, यहाँ के लोगों को सेवाओं, सेवाएं प्रदान कर रही है, यहाँ के लोगों को बहुत फायदा हो रहा है, वहाँ की निवेश यहाँ कर रही हैं, प्रौद्योगिकी बैठा रही हैं। तो इन सब सबका मिला जुला रूप क्या हो गया, सबका मिला जुला रूप हो गया कि देश क्या हो रहे हैं, आपस में नजदीक आ रहे हैं। विभिन्न देशों को आपस में जोड़ने का एक और माध्यम हो सकता है, यह माध्यम विभिन्न देशों के बीच लोगों का आवागमन। तो यहाँ पर लोगों का आवागमन भी क्या कर रहा है, एक दूसरे देश को जोड़ने का कार्य कर रहा है। प्राय लोग बेहतर आय, बेहतर रोजगार एवं शिक्षा की तलाश में एक देश से दूसरे देश में आवागमन करते हैं। अब ये तुमसे कोई पूछेगा कि भैया एक देश से दूसरे देश लोग क्यों जाते हैं, तो सबसे सिंपल सा और छोटा सा कारण है, घूमने जाते हैं, घूमे जाते हैं, घूमे गए हथी, कहाँ गए हथी, घूमे, तो घूमने वाला तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर कुछ बात बताया गया है जो कि क्वेश्चन के रूप में आएगा तो तुम उसका आंसर कर सकते हो कि भैया क्यों जाते हैं। तो सबसे पहला जो चीज है वह है पढ़ाई करने के लिए जा सकते हैं, दूसरा है नौकरी पेशा करने के लिए जा सकते हैं। ये सब है कि नहीं है? जरूर है तो यही बात लिखना कि बेहतर आय, बेहतर रोजगार, शिक्षा की तलाश में एक दूसरे से एक देश से दूसरे देश में जाते हैं, घूमने भी जाते हैं, लेकिन घूमने वाला बात यहाँ नहीं पूछ रहा है। किंतु विगत कुछ दशकों में अनेक प्रतिबिंबों के कारण विभिन्न देशों के बीच लोगों का आवागमन में अधिक वृद्धि नहीं हुई है। तो मत हो, ये सब बात तो ठीक ही है। चलो यहाँ देखना, वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारक कौन-कौन से कारक है जो कि वैश्वीकरण को संभव बना पा रहे हैं। बहुत सारे जो कारक होंगे अनुकूल होंगे तभी तो वैश्वीकरण हो पा रहा है। मतलब विश्व के एक जो कंपनी है दूसरे देश में जाकर क्या कर रही है, व्यापार कर पा रही है, वहां वस्तु का उत्पादन कर पा रही है। कुछ तो होगा ऐसा जो कि इसको क्या करता है, प्रेरित करता है। यहाँ देख सकते हो, प्रौद्योगिकी में तीव्र उन्नति वह मुख्य कारक है जिसने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को उत्प्रेरित किया है। तो मानो या ना मानो ये तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है ही, और वह क्या है, प्रौद्योगिकी, टेक्नोलॉजी में विकास। यदि टेक्नोलॉजी नहीं होता तो क्या ये चीज संभव था? नहीं संभव था। एक देश में बैठे-बैठे दूसरे देश को कंट्रोल कर लेना, क्या एक कबूतर से संभव था कि कबूतर एगो चिट्ठी ओकरा गर्दन में बांध दो और चल जाएगा और वहां पर जाके फिर वहां लेटर को दे देगा, फिर वहां से आएगा एगो लेटर को लेके। तो क्या इस तरीके से व्यापार करना संभव था? नहीं संभव था। आज ऐसा टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी का इतना विकास हुआ है कि हर तरीके से वो इसको क्या करता है, सपोर्ट करता है कि तुम एक देश में बैठे-बैठे दूसरे देश में क्या करो, सामान को बेच सको। जैसे अमेज़न के बारे में तुम सब जान रहे हो, अमेज़न कहाँ का कंपनी है, बाहर का कंपनी है, और यहाँ पर लोगों को रोजगार दे रहा है। तो रोज लोग क्या करें, अपने घर से सामान वामान पैक करेंगे, सामान वामान पैक करके और जहाँ पर ऑर्डर मिला है वहां पर भेजेंगे। तो अमेज़न कहाँ बैठा है और कहाँ पर कंपनी चला रहा है, तो ये सब कैसे हो पा रहा है? टेक्नोलॉजी के कारण। सिर्फ एक क्या है, ऐप है, और उसके थ्रू कितना पैसा कमा रहा है, कितना लोगों को रोजगार भी मिला। अभी जान लो कि कितने भारतीय हैं जो कि घर में दुकान है उनका या फिर दुकान है, तो वो दुकान से पैसा कैसे कमा रहे हैं, अमेज़न के थ्रू कमा रहे हैं। अमेज़न में से ऑर्डर जो आता है, जैसे तुम मान लो कि ऑर्डर देते हो तो दुकानदार को ऑर्डर दे रहे हो, या कभी-कभी तुम अमेज़न का अपना दुकान है उसमें ऑर्डर देते हो, तो जैसे ही तुम ऑर्डर दोगे तो दुकानदार पास जाएगा और दुकानदार तुरंत पैकिंग सैकिंग करेगा, एकदम भिड़ जाएगा और तुमको सामान भेजेगा।
ठीक है। अब दुकानदार मान लो कि 500 का साड़ी तुमको भेज रहा है तो दुकानदार को तो फायदा हुई भी किया, पचास रुपये फायदा हुआ, अमेजोन को दो सौ रुपया फायदा हुआ, क्योंकि दुकानदार को अमेजोन को क्या देना होगा, पैसा देना होगा, एक एक आइटम पे पैसा देता है। तो ये सारा चीज हो गया। तो ये कैसे संभव हो रहा है बताओ? ये टेक्नोलॉजी के कारण संभव हो रहा है। प्रौद्योगिकी में तीव्र उन्नति वह मुख्य कारक है जिसने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को उत्प्रेरित किया है। आंसर नंबर वन। क्वेश्चन आ गया कि वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारक कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहला प्रौद्योगिकी लिख देना। जैसे विगत 50 वर्षों में परिवहन प्रौद्योगिकी में बहुत उन्नति हुई है, इससे लंबी दूरियों तक वस्तुओं को तीव्रता मतलब आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले आया जाता है। तो यहाँ देख सकते हो, दिखाया भी हुआ है वस्तुओं के परिवहन में कंटेनर, ये देखो ये सारा कंटेनर है, फिल्म उलिम में देखोगे कंटेनर कैसे कंटेनर में घुस जाता है सब, फिर गाड़ी से उड़ा देता है कंटेनर को। तो ये सारा तुम देखे होगे फिल्म में जरूर। तो यही कंटेनर है, वस्तुओं को कंटेनरों में रखा गया है जिससे इन्हें जहाज, रेलों, वायुयान एवं ट्रकों पर बिना क्षति के लादा जा सके। तो भाई ये प्रौद्योगिकी तो हो गया जिससे कि बिना क्षति के सामान को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाया जा सकता है। तो ये क्या कब कैसे संभव हुआ? टेक्नोलॉजी के कारण, प्रौद्योगिकी के कारण, जिससे कि हमारा जो देश, अ, हमारा देश कह रहा हूं मैं, जा ये क्या हो गया, जिससे कि वैश्वीकरण को क्या मिला है, बढ़ावा मिला है। इससे भी अधिक उल्लेखनीय है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का विकास, जो कि मैंने अभी तुम्हें अभी तुरंत बताया था कि सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का विकास, ये दूसरा तुम लिख देना, ठीक है। वर्तमान समय में दूर दूर संचार, कंप्यूटर और इंटरनेट के क्षेत्र में प्रौद्योगिकी द्रुत गति से परिवर्तित हो रही है या हो चुकी भी है। दूर संचार सुविधाओं, टेलीग्राफ, टेलीफोन, मोबाइल फोन एवं टैक्स का विश्व भर में एक दूसरे के संपर्क करने, सूचनाओं को तत्काल प्राप्त करने और दूरवर्ती क्षेत्रों से संवाद करने का प्रयोग किया जाता है। तो ये तुमको पढ़ाने का जरूरी है। दिन रात तो तुम मोबाइल से चिपके रहते हो, एकदम चिपके रहते हो। मोबाइल कहूँ जाओगे तो मोबाइल एकदम यहाँ पॉकेट में रहना चाहिए, ठीक है। तो तुमको मोबाइल के बारे में क्या कोई बताएगा, क्या है ये? यह एक क्या है तुम्हारा संचार का साधन है। इंटरनेट से तुम चिपके रहते हो दिन रात। तो ये क्या है? ये सारी चीजें हैं जो कि आज इन सब कार्यों को वैश्वीकरण का जो कारक है, क्यों वैश्वीकरण बढ़ रहा है, उसके लिए एक कारक है, फैक्टर है, जो कि इसको क्या कर रहा है, वैश्वीकरण को बढ़ावा दे रहा है। ये सुविधाएं संचार उपग्रहों द्वारा सुगम हुई हैं। जैसा कि आप जानते होंगे, जीवन के लगभग प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटर का प्रवेश हो गया है, बिल्कुल हो गया है। आपने इंटरनेट का चमत्कारिक संसार में भी प्रवेश किया होगा, जरूर किया है, जहां जो कुछ भी आप जानना चाहते हैं लगभग उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बहुत चीज तुम जानकारी चाहते हो और तुम प्राप्त करते हो इंटरनेट से। सूचनाओं को आपस में बांट सकते हैं। इंटरनेट से हम तत्काल इलेक्ट्रॉनिक डाक, ईमेल भेज सकते हैं। तो ये तुमको सिखा रहा है, बताओ ये तुमको सिखा रहा है जो कि तुम बुकवा को पढ़ा दोगे इतना चीज, ठीक है।
तो यही सब बात बता रहा है जिससे कि वैश्वीकरण में क्या हो रहा है, वैश्वीकरण में तीव्र गति से विकास हो रहा है, या वैश्वीकरण को बढ़ाने वाले ये सब क्या हैं, कारक हैं जिससे कि वैश्वीकरण संभव हो पाया है। तो यही सब बात लिखा गया है। विदेशी व्यापार तथा विदेशी निवेश का, तो यहाँ देख सकते हो हम भारत में चीनी खिलौनों को आयात वाले उदाहरण पर वापस लौटते हैं कि चीनी खिलौने का भारत क्या करता है, आयात करता है। मान लीजिए कि भारत सरकार खिलौनों के आयात पर लगाती, कर लगाती है, तब क्या होगा? इसका अर्थ यह है कि जो इन खिलौनों का आयात करना चाहते हैं उन्हें इन पर कर देना होगा। कर के कारण खरीदारों की आयातित खिलौनों की अधिक कीमत चुकानी होगी। चीन के खिलौने अब भारत के बाजारों में इतने सस्ते नहीं रह जाएंगे और चीन से उनका आयात स्वतः कम हो जाएगी। भारत के खिलौना निर्माता अधिक समृद्ध हो जाएंगे। तो ये सब बात भी तो तुम सोच सकते हो कि मान लो जो चीज़ हम आयात कर रहे हैं विदेश से, उस पर सरकार क्या लगा देगा, टैक्स लगा देगा, कर लगा देगा। ये सब तुम जानते हो या नहीं जानते हो कि लगभग हर एक चीज़ों पर क्या होता है, टैक्स होता है। टैक्स के कारण ही चीज़ों का दाम क्या होता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे तुम यदि कार ले रहे हो तो कार में बहुत हैवी टैक्स तुमको देना पड़ता है कार लेने में। कोई भी सामान, जैसे मान लो कि तुम कंप्यूटर ले रहे हो या ये कैमरा ही है, यदि विदेश से मंगा रहे हो तो बहुत ज़्यादा तुमको क्या करना होता है, टैक्स ही भरना पड़ता है। तो यहाँ यह भी बता रहा है कि मान लो कि जो खिलौना, चीनी खिलौना मंगाया जा रहा था, आयात किया जाता है, उस पर भारी टैक्स लग जाएगा तो खिलौना ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, महंगा हो जाएगा। तो जो भारतीय खिलौना के व्यापारी हैं उनको क्या होगा, फायदा होगा। यही सब बात बताया गया है। आयात पर कर व्यापार अवरोधक का व्यापार अवरोधक का एक उदाहरण है। इसे अवरोधक इसलिए कहा गया है क्योंकि यह कुछ प्रतिबंध लगाता है। सरकारें व्यापार अवरोधक का प्रयोग विदेशी व्यापार में वृद्धि या कटौती नियमित करने और देश के किस प्रकार की वस्तुएं कीमत कितनी मात्रा में आयातित होनी चाहिए यह निर्णय करने के लिए कर सकती है। तो यहां से क्वेश्चन आ जाएगा तुम्हारा कि ये जो कर लगा रहा है उसको क्या कहेंगे, तो व्यापार अवरोधक कह सकते हैं, क्योंकि व्यापार को वो क्या कर रहा है, अवरोध कर रहा है। जैसे दस रुपया का सामान है, बीस रुपया उस पर कर लगा दिया तो तीस रुपया हो गया। अब मान लो कि भारत का जो सामान है वो तुमको बीस रुपया मिला तो तुम तीस रुपया वाला क्या लेगा, तुम कितना वाला लेगा, बीस रुपये वाला लेगा। तो वही यहाँ बता रहा है कि यहाँ पर ये व्यापार अवरोधक का उपयोग कौन कर रहा है, सरकार कर रहा है। क्यों कर रहा है? ताकि भारत में यदि वो चाह रहा है, मतलब आयात निर्यात को क्या करना चाह रहा है, बैलेंस करना चाह रहा है। वो सोच रहा है कि नहीं अब हम खिलौना नहीं ज़्यादा इंडिया में आयातित करना चाहेंगे तो कर लगा देगा। जैसे ही कर लगा दिया तो वह सामान महंगा हो गया, तो ऑटोमेटिक उसको यहाँ पर क्या हो जाएगा, वैल्यू नहीं मिलेगा उतना। सरकारें व्यापार अवरोधक का प्रयोग विदेश व्यापार में वृद्धि या कटौती करने के लिए करती हैं। इतना बात याद रखो कि विदेश व्यापार में बढ़ोतरी या कटौती, कर कम कर देगा तो वृद्धि हो जाएगा, कर बढ़ा देगा तो कटौती हो जाएगा, सिंपल सा बात है। देश में किस प्रकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आयातित होनी चाहिए, इसका भी निर्णय कौन लेता है? सरकार लेता है। इसका कौन कंट्रोल करेगा? सरकार। हर हर चीज का माई बाप कौन है? सरकार ही तो है, तो वही तो सारा चीज कंट्रोल कर रहा है। तो कैसे कंट्रोल कर सकता है? व्यापार अवरोधक लगाकर। इसके बाद देख सकते हो स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार ने विदेशी व्यापार एवं विदेश निवेश पर प्रतिबंध लगा रखा था, ठीक है। विदेश व्यापार और विदेशी निवेश पर प्रतिबंध था, ये याद रखना। देश के उत्पादकों को विदेशी प्रतिस्पर्धा से संरक्षण प्रदान करने के लिए यह अनिवार्य माना गया। और 1950 और 1960 के दशकों में उद्योगों का उदय हो रहा था और इस अवस्था में आयात से प्रतिस्पर्धा इन उद्योगों को बढ़ने नहीं देती, इसलिए सरकार द्वारा अवरोध अथवा प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया उदारीकरण के नाम से जानी जाती है। इसका मतलब शुरुआत में ऐसा नहीं उद्योग धंधा एकदम पूरा चल रहा है देश विदेश के साथ, ऐसा नहीं था। लेकिन बोला जा रहा है कि सरकार क्या किया, बाद में इनको हटाया, अवरोधकों को हटाया, प्रतिबंधों को हटाया, और उसी को क्या बोलते हैं, उदारीकरण के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछेगा या उदारीकरण क्या हो गया? तो सरकार द्वारा इन अवरोधकों को, प्रतिबंधों को हटा दिया गया कि विदेश से व्यापार नहीं होगा, विदेश से तुम्हारा कारोबार नहीं होगा, तो वो हटाया और उसी को क्या कहा गया, उदारीकरण कहा गया। व्यापार के उदारीकरण से व्यवसायियों को मुक्त रूप से निर्णय लेने की अनुमति मिली कि वे क्या आयात या निर्यात करना चाहते हैं। सरकार पहले की तुलना में कम नियंत्रण करती है और इसलिए उसे अधिक उदार कहा जाता है। बड़ा उदार है सरकार भाई साहब। अब चलो यहाँ पर बोल रहा है क्या, यहाँ जो शुरू में बताया गया कि यहाँ पर स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार ने विदेश व्यापार एवं विदेशी निवेश पर प्रतिबंध लगा रखा था और उसी को उदारीकरण के द्वारा क्या हुआ, उसको क्या किया, हटाया। तो यहाँ पर अब जो है कंट्रोल है, फिर भी क्या है, बहुत कम है, ये बोल रहा है। तो इसको लिए बोल रहे थे कि अधिक उदार है, बहुत बड़ा उदारीकरण का काम किया है। तो अब हम लोग देखने वाले हैं विश्व व्यापार संगठन। तो यहाँ देख सकते हो हमने देखा कि कुछ बहुत प्रभावशाली अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने भारत में विदेश व्यापार एवं विदेशी निवेश के उदारीकरण का समर्थन किया। इन संगठनों का मानना है कि विदेश व्यापार और विदेशी निवेश पर सभी अवरोध हानिकारक हैं, कोई अवरोधक नहीं होना चाहिए, देशों के बीच मुक्त व्यापार होना चाहिए, विश्व के सभी देशों को अपनी नीतियां उदार बनानी चाहिए। तो तुम इस पे विचार करना कि ये सही है या गलत है, क्या इतना उदारीकरण सही है, क्या सरकार को पूरी छूट देनी चाहिए कि यहाँ के लोग बाहर व्यापार कर सके, तो व्यापार करने में कोई भी नियंत्रण ना रहे सरकार का, क्या इतना उदारीकरण सही है?
विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ। तो यहाँ देख सकते हो विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ, ये याद रखना डब्ल्यूटीओ एक ऐसा संगठन है जिसका ध्येय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है। यहाँ पर एक क्वेश्चन आ सकता है कि इसका क्या उद्देश्य है, डब्ल्यूटीओ का, विश्व व्यापार संगठन का क्या उद्देश्य है, तो तुम इसका आंसर लिख देना कि इसका ध्येय है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना। सीधे जो जो बात लिखा गया वही याद करो, ज्यादा दिमाग अपना नहीं घुसेड़ने का कोशिश करो। विकासशील देशों की पहल पर शुरू किया गया विश्व व्यापार संगठन अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित नियमों को निर्धारित करता है और यह देखता है कि इन नियमों का पालन हो। वर्तमान में विश्व के लगभग एक देश विश्व व्यापार संगठन के सदस्य हैं। तो ये सब सब क्वेश्चन है तुम्हारा और इसका तुमको आंसर याद रखना है कि वर्तमान में कितने देश हैं। तो ये जो बुक में लिखा है वही याद करो, एक्स्ट्रा ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। तो एक देश तुमको लिख देना है। अब कहीं और से कुछ और जानकारी हो तो उसको छोड़ दो। यहाँ देखना, यद्यपि विश्व व्यापार संगठन सभी देशों को मुक्त व्यापार की सुविधा देता है, परंतु व्यवहार में यह देखा गया कि विकसित देशों से ने अनुचित ढंग से व्यापार अवरोधकों को बरकरार रखा है। दूसरी ओर विश्व व्यापार संगठन के नियमों ने विश्व विकासशील देशों के व्यापार अवरोधक को हटाने के लिए विवश किया है। तो यही वाला तो बात होता है, जो मजबूत होता है उस पर कोई अत्याचार नहीं करता है, लेकिन जो कमजोर होता है उस पर सब अत्याचार करता है। तो जो छोटा छोटा देश से बेचारा अवरोधक बना के रखा है, कुछ कुछ अवरोधक बना के रखा है, तो जो डब्ल्यूटीओ है उस पर क्या करेगा, उसको बोलेगा कि इसको हटाओ हटाओ। और जो बहुत मजबूत देश है वो अवरोधक जब बना के रखा है कि हम ये चीज का आयात नहीं करेंगे अपने देशों में, इस पे हम भारी कर लगा देंगे, तो उस पे कोई कुछ नहीं कहने वाला है। तो यही तो है दुनिया का रीत कि जो मजबूत है उसी का सिक्का चलता है। तो यहाँ बोल रहा है विकासशील देशों के व्यापार अवरोधक को हटाने के लिए विवश किया गया है। एक उदाहरण कृषि उत्पादों के व्यवसाय पर वर्तमान बहस है। इसका एक उदाहरण कृषि उत्पाद है, यहाँ देखना। अब यहाँ जो टॉपिक है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये टॉपिक क्या कह रहा है, भारत में वैश्वीकरण का प्रभाव, कि भारत में जो वैश्वीकरण हुआ उसका क्या प्रभाव पड़ा, अच्छा या बुरा। तो दोनों तरीकों से इसको देखा जा सकता है, पॉजिटिव वे में भी देखा जा सकता है, निगेटिव वे में भी देखा जा सकता है। तो यहाँ देख सकते हो विगत 20 वर्षों में भारतीय अर्थव्यवस्था के वैश्वीकरण के एक लंबी दूरी तय की है, जितना तुम्हारा उम्र नहीं है उससे ज्यादा लंबी दूरी तय की है, इसका लोगों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा है। तो बोल रहा है वैश्वीकरण और उत्पादकों स्थानीय एवं विदेशी दोनों के बीच बृहत्तर प्रतिस्पर्धा से उपभोक्ताओं, विशेषकर शहरी क्षेत्र में धनी वर्ग के उपभोक्ताओं को लाभ हुआ है। ये सब अब यहाँ से तुम पॉइंट वाइज देखते जाओ। क्वेश्चन बोलेगा क्या क्या लाभ एवं हानियां हुई हैं, तो पूरा लिख देना। क्या क्या लाभ हुए हैं तो लाभ लिख देना, क्या क्या हानियां हुई हैं तो हानियां लिख देना, ठीक है। तो पूरा पढ़ते जाओ, समझते जाओ।
तो वैश्वीकरण से क्या हुआ? उत्पादकों, स्थानीय एवं विदेशी दोनों के बीच बृहत्तर प्रतिस्पर्धा से उपभोक्ताओं, यानी उपभोक्ता कौन हो गया? जो मजा ले रहा है, अरे वाह एकदम सस्ता सस्ता सामान मिल रहा है ना, तो मजा ले रहा है केवल, उसको और क्या लेना देना है, कोई लेना देना नहीं है। फोर्ड के गाड़ी में कितना छूट है, टाटा की गाड़ी में कितना छूट है, मारुति के गाड़ी में कितना छूट है, ये नहीं देखेगा कि मारुति का गाड़ी लेना चाहिए, मारुति का गाड़ी लेना चाहिए, अरे मारुति विदेशी कंपनी है जी, किसका गाड़ी लेना चाहिए? टाटा का गाड़ी लेना चाहिए, महिंद्रा का गाड़ी लेना चाहिए, ये सब देसी कंपनी है। तो देसी कंपनी विदेशी कंपनी उपभोक्ता नहीं देखता है, वो खाली अपना फायदा देखता है, प्रॉफिट देखता है। वो ये नहीं देखेगा कि हम टाटा के गाड़ी लें, अपना देश का गाड़ी लें, ऐसा नहीं देखेगा। और वो भी नहीं देखेगा कि महिंद्रा की गाड़ी लें, ये भी नहीं देखेगा। वो देखेगा कि कहाँ सस्ता मिल रहा है, कहाँ ज़्यादा छूट मिल रहा है, ज़्यादा छूट जहाँ मिलेगा वहीं वो जाएगा। तो ये एक बात है, इस बात को लेकर धनी लोगों के लिए ना है गाड़ी, या फिर बहुत सारे ऐसे चीज़ हैं जो कि धनी से संबंधित हैं। तो यदि जो धनी उपभोक्ता हैं तो उनको तो फायदे फायदा है, ऐसे नहीं फायदा है। विदेशी कंपनियां, मान लो कि दस गो ऑप्शन है तुम्हारे पास, मान लो गाड़ी का ही बात करो तो दस प्रकार का गाड़ी है और तुमको लेना है कोई एक चॉइस है तुम्हारा, तो उसमें तुमको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अब तुमको मान लो मात्र यहाँ पर क्या रहता, महिंद्रा रहता और क्या रहता, एक टाटा रहता, तो तुम्हारे पास ऑप्शन है लेने का, नहीं है ना। तो वही बात यहाँ बता रहा है, बोल रहा है कि जो उपभोक्ता है, अमीर अमीर उपभोक्ता है, उनके लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। वो नहीं देखते हैं देसी विदेशी, उनको इससे कोई लेना देना नहीं है। विशेषकर शहरी क्षेत्र में धनी वर्ग के उपभोक्ता बहुत लाभ हुआ है, बड़ी मजा ले रहा है, अरे भाई सस्ता सस्ता चीज मिल रहा है, काहे नहीं लेगा। तो यही बोल रहा है कि उनको बहुत लाभ हुआ है। इन उपभोक्ताओं के समक्ष पहले से अधिक विकल्प हैं। यही जो विकल्प जो मैंने बताया, पचास गो गाड़ी छानबीन कर रहा कि कौन गाड़ियां लें, कौन गाड़ियां लें, सब तो विदेशी कंपनी है लगभग, तो उसको बढ़िया ऑप्शन मिल जा रहा है और वो खरीद ले रहा है। तो ये क्या हो गया, बहुत अधिक विकल्प है। तो सिर्फ गाड़ी में नहीं, हर चीज में उसको विकल्प है। अब डेल का कंप्यूटर लेगा कि अदर दूसरे कंपनी का कंप्यूटर लेगा, एचपी का लेगा, अब उसके पास विकल्प है। तो ये विकल्प कौन प्रोवाइड करा रहा है, ये विकल्प वैश्वीकरण के द्वारा उसको मिल रहा है, तो ये उसके लिए फायदेमंद चीज है। वे अब अनेक उत्पादकों की उत्कृष्ट गुणवत्ता और कम कीमत से लाभान्वित हो रहे हैं। मैंने क्या बताया कि इसके कारण, वैश्वीकरण के कारण अच्छा अच्छा सामान कम दाम में यदि उपभोक्ता को मिल रहा है तो उसके लिए अच्छा है कि खराब है? अच्छा है, बहुत अच्छा है। जैसे तुम मोबाइलें भी चमका रहे हो तो जो मोबाइल है तुम्हारा वो कैसा है, तुम्हारे देश का है नहीं है, तो भी तुम देख रहे हो कि वो सस्ता मिल रहा है, अच्छा मिल रहा है, तो तुम उसको खरीदोगे। ठीक है, यही सब बात लिखा हुआ है। परिणामतः ये लोग पहले की तुलना में आज अपेक्षाकृत उच्चतर जीवन स्तर का आनंद ले रहे हैं इन विदेशी कंपनियों के कारण। आज जो चीज चाहिए तुमको मिल जा रहा है। जैसे ये माइक है, ये भारत का माइक थोड़े ना है, लेकिन ये माइक हम, मुझे आसानी से मिल गया।
क्यों? वैश्वीकरण के कारण। ये जो कैमरा दिख रहा है ये भारत का नहीं, ये आसानी से मिल गया। ये जो स्टैंड कैमरा का दिख रहा है ये भी आसानी से मिल गया। ये जो एसी है ये भी आसानी से मिल गया। ये जो दिख रहा है बड़का गो के स्क्रीन, ये आसानी से नहीं मिलता, ये भी आसानी से मिल गया। क्या हुआ इससे? इससे फायदा हुआ, लेकिन लेकिन ये हम लोग के वर्ग के लिए बोल रहा है, यानी कि कुछ एक वर्ग को इससे क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है। उत्पादकों और श्रमिकों पर वैश्वीकरण का एक समान प्रभाव नहीं पड़ा है। तो यहाँ पर देख सकते हो कि ये तो हो गया वैसे लोगों को जिनको फायदा हो रहा है, इसमें तुम भी शामिल हो, तुमको भी बहुत सारा फायदा हो रहा है। लेकिन जो उत्पादक हैं, जो श्रमिक हैं, क्या उनको भी ऐसा ही फायदा हुआ है? यह भी देखने का बात है। पहला, विगत 20 वर्षों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने भारत में अपने निवेश में वृद्धि की है, जिसका अर्थ है कि भारत में निवेश करना उनके लिए लाभप्रद रहा है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने शहरी इलाकों के उद्योग जैसे सेलफोन, मोटर गाड़ियां, इलेक्ट्रॉनिक उत्पाद, ठंडे पेय पदार्थ और जंग खाद्य पदार्थों एवं बैंकिंग जैसी सेवाओं निवेश रुचि दिखाई है। इन उत्पादों के अधिकांश खरीदार संपन्न वर्ग हैं। इन उद्योगों और सेवाओं में नए रोजगार उत्पन्न हुए हैं। साथ ही इन उद्योगों को कच्चे माल इत्यादि की आपूर्ति करने वाले स्थानीय कंपनियां समृद्ध हुई हैं। तो यहाँ पर फायदा ही फायदा बताया जा रहा है कि जो मध्यम वर्ग हैं या फिर जो उच्चतर वर्ग हैं या फिर लोअर वर्ग भी है, कोई दिक्कत नहीं, सबको सामान के दृष्टिकोण से बहुत फायदा हुआ है, सस्ता सस्ता सामान उपलब्ध हो रहा है। लेकिन और भी फायदा ही बता रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर काफी लोगों को क्या हो रहा है, रोजगार का साधन मिला। आप देखो इतना मोबाइल बिक रहा है तभी तो इतना सारा मोबाइल का दुकान खुला है, और जब इतना छोटा-छोटा मोबाइल का दुकान खुला है तो वहाँ उसको फायदा भी तो हो रहा है। तो इस तरीके से भी तुमको यहाँ देखना पड़ेगा कि बहुत सारा रोजगार का ये क्या कर रहा है, एक रोजगार का को उपलब्ध करा रहा है। जैसे कि मान लो कि मोबाइल होबे नहीं करता, भारतीय मोबाइल तो तुमको देखने को नहीं मिलेगा, विदेश से कोई मोबाइल लेबे नहीं करता, तो जो हजार लाखों लाख लोग अभी दुकान खोल के बैठे हैं मोबाइल का, क्या वो खोल पाते? नहीं खोल पाते। इस तरीके से यदि मोबाइल आया है तो लाखों लोगों को रोजगार भी मिला है, यह भी बात ध्यान देना। ठीक है, इस तरीके से बोलता है स्थानीय जो आपूर्ति करता है बहुत सारे कच्चे माल का, उनको भी क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है। तो ये सब फायदा लिखा हुआ है, ये सब एग्जाम में तुम यहाँ लिख सकते हो। ठीक है, अब यहाँ देखोगे विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए उठाए गए कदम, तो यहाँ पर इसके बाद पहले इसको पढ़ लेते हैं। यहाँ देखना, दूसरा, अनेक शीर्ष भारतीय कंपनियां बढ़ी हुई प्रतिस्पर्धा से लाभान्वित हुई हैं। इन कंपनियों ने नवीनतम प्रौद्योगिकी और उत्पादन प्रणाली में निवेश किया और अपने उत्पादन मानकों को ऊंचा उठाया है। कुछ ने विदेशी कंपनियों के साथ सफलतापूर्वक सहयोग कर लाभ अर्जित किया। तो यहाँ की जो भारतीय कंपनी है उनको भी फायदा हुआ है, ये बात यहाँ बता रहा है, क्योंकि उनको अच्छा अच्छा टेक्नोलॉजी मिला जिससे कि उनका उत्पादन बढ़ा और उनका जो प्रोडक्ट का वैल्यू था वो बढ़ा, ये बता रहा है। इससे भी आगे वैश्वीकरण ने कुछ बड़ी भारतीय कंपनियों को बहुराष्ट्रीय कंपनियों के रूप में उभारने का योग बनाया। अब देखो विदेशी कंपनी इंडिया में थोड़े ना रही, यहाँ की भी जो कंपनी है वह भी विदेश में क्या कर रही है ना, वर्चस्व कायम कर रही है। जैसे टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स का बार बार मैं नाम ले रहा हूँ। फिर यहाँ देख सकते हो इन्फोसिस हो गया, रेनबैक्सी हो गया, एशियन पेंट्स हो गया, सुंदरम फास्टनर्स हो गया, नट और बोल्ट का फास्टनर, फासन होता है वर्ड ना इंग्लिश, उसी से फास्टनर हो गया। कुछ ऐसी भारतीय कंपनियां हैं। तो यहाँ से कंपनियां तो है ये हैं, लेकिन तुम्हारे लिए तो क्वेश्चन है, तुमको तो क्वेश्चन पूछेगा तो बोलेगा टाटा मोटर कैसी कंपनी है, भारतीय है, इन्फोसिस कैसी है, भारतीय, रैनबैक्सी कैसी है, किस चीज की कंपनी है, तो बोलना दवाई की कंपनी है। एशियन पेंट किसका है ये भी बताना पड़ेगा, पेंट का कंपनी है। तो ये सारा चीज तुमको वहां पर बताना पड़ेगा। तो यहाँ आगे देख सकते हो वैश्वीकरण ने सेवा प्रदाता कंपनियों, विशेषकर सूचना और संचार प्रौद्योगिकी वाली कंपनियों के लिए नए अवसरों का सृजन किया है। यह तो तुम मानोगे ही मानोगे। इसके बाद देख सकते हो भारतीय कंपनी द्वारा लंदन स्थित कंपनी के लिए पत्रिका का प्रकाशन और कॉल सेंटर इसके उदाहरण हैं। तो भारतीय कंपनी के द्वारा लंदन स्थित कंपनी के लिए पत्रिका का प्रकाशन, मतलब लंदन में कंपनी है और इंडिया में पत्रिका का प्रकाशन हो रहा है और साथ साथ क्या हो रहा है, कॉल सेंटर बैठाए जा रहे हैं। कॉल सेंटर के बारे में तो तुम्हें पता होगा, जो कि ग्राहक सेवा उपलब्ध कराता है। तो ये सारा चीज कैसे हो पा रहा है, ये हो जा रहा है वैश्वीकरण के कारण और साथ साथ यहाँ पर टेक्नोलॉजी के कारण। इसके अतिरिक्त आंकड़ा प्रविष्टि, डाटा एंट्री, लेखाकरण, प्रशासनिक कार्य, इंजीनियरिंग जैसी कई सेवाएं भारत जैसे देशों में अब सस्ते में उपलब्ध हैं और विकसित देशों को निर्यात की जाती हैं। तो देख सकते हो कितना इसका फायदा है और यही सब तुमको क्या करना है, एग्जाम में लिख देना है। तो इस तरीके से अब यहाँ पर थोड़ा सा इसका निगेटिव पॉइंट भी पढ़ाया गया है। तो बढ़ती प्रतियोगिता तुम देख सकते हो यहाँ पर, बढ़ती प्रतियोगिता का यहाँ पर एक बेचारे देख रहा है मुंह लटकल आदमी के फोटो बनाया गया है। ये मुंह लटकल इसका काहे ला, काहे बेचारा रुइया धुइया हो गया है, उसको यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर अब यहाँ वैश्वीकरण के कारण प्रतिस्पर्धा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। कैसे प्रतिस्पर्धा बढ़ रहा है कि मान लो जो विदेशी सामान है वे सस्ते उपलब्ध यहाँ पर हो रहे हैं, तो यहाँ पर उसका यदि प्रोडक्शन हो रहा है और महंगे दर पर हो रहा है तो कोई काहे के लिए खरीदेगा, नहीं ना खरीदेगा। तो वैश्वीकरण का कुछ यहाँ पर निगेटिव इम्पैक्ट भी है, बहुत सारे पॉजिटिव इम्पैक्ट हैं तो कुछ निगेटिव इम्पैक्ट भी जरूर है। तो यहाँ देखो इसको हम लोग पढ़ लेते हैं और दिमाग में इसको घुसाते हैं कि का का बात कहा गया है। तो बढ़ती प्रतियोगिता, प्रतियोगिता बढ़ रहा है, ये तो पता ही है तुम्हें। तो यहाँ प्रतियोगिता लिखा पढ़ी वाला प्रतियोगिता नहीं है, ये प्रोडक्शन में प्रतियोगिता है, उद्योग में प्रतियोगिता है, उसको दिखा रहा है। रवि को यह अपेक्षा नहीं थी, बेचारा ही नहीं सोचा था कि ऐसा भी हो सकता है कि उसे एक उद्योगपति के रूप में अपने जीवन की छोटी अवधि में ही संकट का सामना करना पड़ेगा। देखो क्या हुआ, रवि जो था एगो व्यक्ति है, आदमी है, वो क्या किया, वो धंधा किया। उन्नीस सौ बानवे में तमिलनाडु के समीप एक औद्योगिक शहर होसुर, वाह का नाम है होसुर, में संधारित्रों का निर्माण करने वाली अपनी कंपनी शुरू की। तो ये संधारित्र का निर्माण वो कर रहा था। संधारित्र क्या हो गया, यंत्र हो गया। तब यहाँ देखोगे कि यहाँ पर जो संधारित्र है उसका यूज क्या होता है, ट्यूबलाइट, टेलीविजन सहित अन्य घरेलू इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में होता है। तो बेचारा रवि का किया, वो यहाँ पर उद्योग शुरू किया संधारित्र बनाने का, निर्माण करने वाला अपना कंपनी शुरू कर दिया और बैंक से ऋण लिया, कर्जा भी लिया संधारित्र बनाने के कंपनी के लिए। तो संधारित्र का इस्तेमाल कहाँ होता है ये मैंने बता दिया, ट्यूबलाइट बनाने में, टेलीविजन सहित अन्य घरेलू इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में होता है। तो जो संधारित्र बनेगा, प्रोडक्शन होगा उसका, वहां से क्या हो जाएगा, उसको बेचेगा और पैसा कमाएगा। यही सोच के वो बिजनेस एकदम शुरू किया था। तो तीन वर्ष के भीतर वह अपने उत्पादन का विस्तार करने में सक्षम हो गया और उसकी कंपनी में 20 कर्मचारी काम करने लगे। एकदम बल्ले बल्ले चकाचक उसका चलने लगा। तो सोचा कि अरे वाह, अब तो मजा आ गया, पैसे पैसा, एकदम पैसे कमा लेंगे। लेकिन हुआ का, बेचारा का टाइम टाइम फीस हो गया। कैसे हो गया, देखो कैसे हो गया। अपनी कंपनी चलाने में उसका संघर्ष तब प्रारंभ हो गया, यानी कि उसका एकदम बुरा स्थिति कब आ गया, तो सन 2001 में। देख लो, सन 2001 में, उन्नीस सौ बानवे में शुरू किया, 2001 में उसका आफते आ गया। क्या आ गया, विश्व व्यापार संगठन के समझौते के अनुसार संधारित्र के आयात पर से प्रतिबंधों को हटा दिया गया। मतलब संधारित्र का जो आयात होता था उस पर प्रतिबंध हटा दिया गया। मैंने पहले ही बताया था कि जो कुछ ऐसी चीज है जिस पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा, अलग-अलग तरीके के प्रतिबंध लगा सकता है हमारा सरकार। तो यदि वो प्रतिबंध हट गया तो वहां विदेश से संधारित्र क्या हो गया, भारत में आयात होने लगा, बना बनाया संधारित्र आयात होने लगा। तो इससे जो ग्राहक थे, अब ग्राहक जो है, जो संधारित्र किससे खरीदते थे, रवि से खरीदते थे। तो क्या हुआ, टेलीविजन कंपनियां थी, टेलीविजन कंपनी जो था वो संधारित्र सीधे रवि के फैक्ट्री से खरीदता था। जो टेलीविजन सेटों का निर्माण करने के लिए संधारित्र सहित विभिन्न पुर्जे थोक में खरीदती और टेलीविजन सेटों का निर्माण करती थी। किंतु बहुराष्ट्रीय कंपनी जिसको सरकार बोला कि आप बेचिए, आइए भारत में और बेच दीजिए अपना संधारित्र, ऐसा बोल दिया, तो क्या हुआ, बहुराष्ट्रीय कंपनी ब्रांडेड अपना बेचने लगा। यहाँ पर प्रतिस्पर्धा ने भारतीय टेलीविजन कंपनियों को बहुराष्ट्रीय कंपनियों के लिए संयोजन कार्य करने के लिए विवश कर दिया। उनमें से कुछ जब संधारित्र खरीदती थी तो वे इसका आयात करना पसंद करती थी। तो जब टेलीविजन सेट बनाने के लिए संधारित्र का उपयोग होता था तो कंपनियां क्या करने लगी, बाहर से संधारित्र मंगाने लगी। एकदम सिंपल सा तो लॉजिक है कि भाई यहाँ जो संधारित्र बनता था उसका डिमांड घट गया और जो विदेशी संधारित्र था उसका डिमांड बढ़ गया। अभी बताओ ये क्या हुआ होगा, जल्दी बताओ। अरे बड़ा सिंपल सा बात है, क्या कि वो सस्ता मिलता होगा, क्योंकि आयातित सामानों की कीमत रवि जैसे लोगों द्वारा निर्धारित कीमत से आधी होती थी। तो जो सौ रुपया मिल रहा है कंपनी वालों को पचास में ही मिल जा रहा है, तो कंपनी वाला रवि से काहे खरीदेगा? जो टेलीविजन कंपनी है रवि से काहे खरीदेगा संधारित्र, तो सीधे वहीं से खरीदेगा। अब रवि वर्ष 2000 में निर्मित संधारित्रों से आधे से भी कम संधारित्रों का निर्माण करता है और उसके लिए केवल अब सात ही श्रमिक बेचारे के पास रह गए हैं। तो देखो ये यहाँ अच्छा प्रभाव था कि खराब प्रभाव था? तो ये यहाँ यहाँ का जो लोग उद्योग धंधा कर रहा है उसके लिए क्या है, खराब प्रभाव है, क्योंकि वह जो है कहीं टिक ही नहीं पा रहा है। वो जो कंपटीशन हो रहा है, वह जो प्रतियोगिता हो रहा है उसमें वो टिक ही नहीं पा रहा है। बैटरी, संधारित, प्लास्टिक, खिलौना, टायर, डेयरी उत्पादों एवं खाद्य तेल के उद्योग कुछ ऐसे उदाहरण हैं जहां प्रतिस्पर्धा के कारण छोटे विनिर्माताओं पर कड़ी मार पड़ी है। तो यह क्वेश्चन पूछेगा तुमको कि किन किन लोगों को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है इसके कारण, किसके कारण, वैश्वीकरण के कारण। तो जो बैटरी है, संधारित्र है, प्लास्टिक, खिलौना, टायर, डेयरी उत्पादक एवं खाद्य तेल उद्योग कुछ ऐसे उदाहरण हैं जहां प्रतिस्पर्धा के कारण जो छोटे विनिर्माता कंपनी है उनको बेचारा का हालत खराब हो गया है। कई इकाइयां बंद हो गई हैं जिसके चलते अनेक श्रमिक बेरोजगार हो गए हैं। क्या करेंगे बेचारा। भारत में लघु उद्योगों में कृषि के बाद सबसे अधिक श्रमिक दो करोड़ नियोजित हैं। तो समझ में आ रहा है, कुछ बुझा रहा है, किसी टाइम पास करने के लिए बैठे हुए हो। अरे टाइम पास मत करो, यहाँ क्वेश्चन था, इसका तुमको आंसर मिल गया कि कौन कौन चीजों पे बहुत आफत आया है, तो यही सब आंसर यहाँ लिख सकते हो। प्रतिस्पर्धा और अनिश्चित रोजगार, तो यहाँ देख सकते हो वैश्वीकरण और प्रतिस्पर्धा के दबाव ने श्रमिकों के जीवन को व्यापक रूप से प्रभावित किया। तो श्रमिक जो हैं, जो काम करते हैं, उनके लिए भी यहाँ पर क्या हो गया, उनके जीवन पर भी ये काफी प्रभाव डाला है। बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण अधिकांश नियोक्ता इन दिनों श्रमिकों को रोजगार देने में लालची नहीं, लचीलापन पसंद करते हैं, लालचीपना नहीं, लचीलापन पसंद करते हैं। इसका अर्थ है कि श्रमिकों को रोजगार अब सुनिश्चित नहीं है, जाए उल्टा ही बता रहा है। अब हम देखते हैं कि भारत में वस्त्र निर्माता निर्यात उद्योग प्रतिस्पर्धा के दबाव को कैसे सहन कर रहे हैं।
तो यहाँ देखो कुछ चीजों को बताया गया है। देखो यहाँ कपड़ा श्रमिक, एक कपड़ा श्रमिक के बारे में बताया गया है। पैंतीस पैंतीस वर्षीय सुशीला ने दिल्ली के एक वस्त्र निर्यातक उद्योग में एक श्रमिक के रूप में कई वर्षों तक काम किया। जब वह एक अस्थायी श्रमिक के रूप में नियुक्त थी तो स्वास्थ्य बीमा, भविष्य निधि एवं अतिरिक्त समय में कार्य करने की दुगनी मजदूरी की हकदार थी। जब 1990 के दशक के अंतिम वर्षों में सुशीला की फैक्ट्री बंद हो गई तो छह माह तक रोजगार की तलाश करने के बाद अंततः उसे अपने घर से 30 किलोमीटर दूर एक रोजगार मिला। कई वर्षों तक इस फैक्ट्री में काम करने के बावजूद वह एक अस्थायी श्रमिक है और पहले की तुलना में आधे से भी कम कमा पाती है। साढ़े सात बजे जाती है, दस बजे आती है। इस दिन मजदूरी नहीं मिलता, जिस दिन नहीं जाती है उसे अब कोई अन्य लाभ नहीं मिलता जो पहले मिलता था। उसके घर के समीप की फैक्ट्रियों को काफ़ी अस्थिर ऑर्डर मिलते हैं और इसलिए कम वेतन भी इसको मिलता है। तो देख लो, इसका फैक्ट्री में जब पहले काम करती थी तो काफ़ी चीज़ मिलता था, पैसा मिलता था, साथ ही साथ कई तरीके का भत्ता मिलता था, नहीं जाती तो ओकरो पैसा मिलता था। लेकिन अब इसका लाइफ क्या हो गया है, फैक्ट्री बंद होने के कारण बहुत परेशानी इसको सामना करना पड़ रहा है। यानी कि इसका लाइफ क्या हो गया है, बहुत बुरी तरीके से प्रभावित हुआ है, यही यहाँ पर बताया गया है। अमेरिका और यूरोप में वस्त्र उद्योग की बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां भारतीय निर्यातकों को वस्तुओं की आपूर्ति के लिए ऑर्डर देती हैं। विश्वव्यापी नेटवर्क से युक्त बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां लाभ को अधिकतम करने के लिए सबसे सस्ती वस्तुएं खोजती हैं। इन बड़े ऑर्डरों को प्राप्त करने के लिए भारतीय वस्त्र निर्यातक अपनी लागत कम करने की कड़ी कोशिश करते हैं। चूंकि कच्चे माल पर लागत में कटौती नहीं की जा सकती, इसलिए नियोक्ता श्रम लागत में कटौती करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ देखो, जैसे क्या हुआ, बहुराष्ट्रीय कंपनी है, वो भारतीय कंपनी को ऑर्डर दिया कि हमको इतना माल चाहिए, तुरंत पहुंचाइए। तो यहाँ जो आदमी लोग है, बहुराष्ट्रीय कंपनी उसको काहे ऑर्डर दिया, वो इसलिए ऑर्डर दिया कि सस्ता उसको चाहिए, एकदम सस्ता फ्री के चाहिए और ढेरे दाम पे उधर बेचेगा, और इधर के आदमी क्या होगा, झुनझुना बजाएगा। यही वाला बात है। विदेश से यहाँ ऑर्डर मिला कंपनी को, तो कंपनी क्या करेगा, कंपनी को तो कम दाम पे उसको देना होगा। तो कंपनी कम दाम पे यदि देना चाहेगा तो कच्चा माल पे तो कटौती कर नहीं सकता है, कच्चा माल तो उसको उतना ही लगेगा। तो अब किस पे मार करेगा, श्रमिकों पे मार करेगा, श्रमिकों को कम वेतन देगा, उसको कम सुविधा देगा, उसको प्रताड़ित करेगा, यही सब बात हो रहा है। तो यहाँ पर बोलता है नियोक्ता वही वाला हो गया जो कि नियुक्ति कर रहा है, श्रम लागत में कटौती करने की कोशिश करते हैं। जहां पहले कारखाने श्रमिकों को अस्थायी आधार पर रोजगार देता था, वहीं अब अस्थायी रोजगार देते हैं। तो यहां से क्वेश्चन तुमको आ जाएगा एग्जाम में कि बताइए कि श्रमिकों पर क्या प्रभाव इसका पड़ा है। तो यही सब आंसर करना कि अब जो है सो श्रमिकों को जैसे पहले क्या होता था, अस्थायी नौकरी मिलता था, अब अस्थायी नौकरी मिल रहा है। वर्ष भर वेतन आ, देखो, ताकि श्रमिकों को वर्ष भर वेतन देना नहीं पड़े। श्रमिकों को बहुत लंबे कार्य घंटों तक काम करना पड़ता है, ये दूसरा हो गया। पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, ऐसी करके लिख देना। अत्यधिक मांग की अवधि में नियमित रूप से रात में भी काम करना पड़ता है। मजदूरी काफी कम होती है और श्रमिक अपनी रोजी रोटी के लिए अतिरिक्त समय में भी काम करने के लिए विवश हो जाते हैं। तो यही सब क्वेश्चन में आंसर कर देना। हालाँकि वस्त्र निर्यातकों के बीच प्रतिस्पर्धा से बहुराष्ट्रीय कंपनी को अधिक लाभ कमाने के में मदद मिलता है, परंतु वैश्वीकरण के कारण मिले लाभ को में श्रमिकों को न्यायसंगत हिस्सा नहीं दिया जाता है। उनको क्या मतलब है भैया, उनको तो अपना लाभ कमाना है और ऐश करना है, करोड़ों करोड़ों रुपया कमाना है। कौन गरीब को देखने वाला है? कोई नहीं देखने वाला है। बस गरीब का शोषण करो। तो अब तो एक और शोषण का आधार मिल गया है, क्योंकि गरीब के पास रोजगार नहीं है तो चल ही जाएगा कि आइए भैया हमको शोषण कर लीजिए, शोषण कर लीजिए। क्या कर सकता है कोई, उसके पास कोई चारा ही नहीं है। यही सब बात यहाँ लिखा हुआ है कि और क्या करेगा, मार करेगा नहीं। उपरोक्त कार्य परिस्थितियाँ और श्रमिकों की कठिनाइयाँ भारत ने अनेक औद्योगिक इकाइयों और सेवाओं का सामान्य बात हो गई। सामान्य बात है कि गरीबों को यहाँ चूसा जा रहा है। आज अधिकांश श्रमिक असंगठित क्षेत्र में नियोजित है। तो संगठित और असंगठित क्षेत्र मैंने पढ़ाया था पीछे के चैप्टर में। यही नहीं, संगठित क्षेत्र में क्रमशः कार्य परिस्थितियां असंगठित क्षेत्र के समान होती जा रही हैं। संगठित क्षेत्र के श्रमिक जैसे सुशीला को अब कोई संरक्षण और लाभ नहीं मिला। सुशीला का कहानी पढ़ाया गया, उसको कोई फायदा वायदा अब नहीं मिल रहा है। अब देखो यहाँ पर लास्ट ही टॉपिक लग रहा है, यहाँ पर न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए संघर्ष। तो यहाँ बोल रहा है उपयुक्त प्रमाण यह संकेत करते हैं कि वैश्वीकरण सभी के लिए लाभप्रद नहीं रहा है। हम लोग जो उपभोक्ता हैं उनके लिए लाभप्रद हो सकता है, लेकिन बहुत श्रमिकों के लिए साथ साथ यहाँ पर जो छोटे छोटे उद्योग धंधे करने वाले हैं उसके लिए उतना लाभप्रद नहीं है। यानी कि बड़े लोगों के लिए अच्छा है, उपभोक्ता जो यूज कर रहा है उसके लिए अच्छा है, लेकिन सबके लिए अच्छा नहीं है। शिक्षित, कुशल और संपन्न लोगों ने वैश्वीकरण से मिले नए अवसरों का सर्वोत्तम उपयोग किया है। दूसरी ओर अनेक लोगों को लाभ में हिस्सा नहीं मिला है। तो देखो जो शिक्षित है, कुशल और संपन्न लोग हैं, उनको काफी फायदा मिला, काफी फायदा मिला है। जैसे कि मान लो, जैसे कि मान लो कि अरे सिंपल सा यूट्यूब में वीडियो ही तुमको बनाना है, तो यूट्यूब में वीडियो बनाना है तो उसके लिए सब चीज़ चाहिए ना, माइक भी चाहिए, कैमरा भी चाहिए, कंप्यूटर भी चाहिए, बोर्ड भी चाहिए। तो ये सब तुमको मिल जाएगा आसानी से, वैश्वीकरण के कारण मिल जा रहा है।
लेकिन वहीं जो श्रमिक वर्ग है उनको क्या फायदा, उनको तो कोई फायदा नहीं हो रहा है। जो तुम्हारे बहुत सारे छोटे-छोटे उद्योग धंधे वाले हैं उनको क्या फायदा, उनको क्या फायदा नहीं मिल पा रहा है। तो इस तरीके से वैश्वीकरण को पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों देखने को यहाँ पर तुम देख सकते हो। क्योंकि वैश्वीकरण अब एक सच्चाई है, अब तो ये सच्चाई है, तो वैश्वीकरण को अधिक न्याय संगत कैसे बनाया जा सकता है, यही एक क्वेश्चन हो गया। तो उसके लिए कुछ कुछ बताएगा तो वही एग्जाम में मान लो कि तुम लिख भी सकते हो कि कैसे इसको न्याय संगत बनाया जा सकता है। तो यह क्वेश्चन ही बोल देता है, उसके बाद आंसर करते रहता है, करते रहता है, करते रहता है, तुम बुझे भी नहीं करता है। न्याय संगत वैश्वीकरण सभी के लिए अवसर प्रदान करेगा और यह सुनिश्चित भी करेगा कि वैश्वीकरण के लाभों में सबकी बेहतर हिस्सेदारी हो। तो न्याय संगत वैश्वीकरण का मतलब है कि सभी को लाभ हो जाए, सिर्फ एक पक्ष को नहीं लाभ हो, मतलब सिर्फ एक वर्ग को नहीं लाभ हो, हर एक वर्ग को इससे कुछ ना कुछ लाभ हो। सरकार इसे संभव बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। अल्टीमेटली कौन आ गया? सरकार आ गया। वो जो करे, सरकार तो सरकार है, उनको प्रणाम करो, वो जो करे वही सही है, तुम तो कुछ कर नहीं सकते हो। इनकी नीतियों को केवल धनी और प्रभावशाली लोगों को ही नहीं बल्कि देश के सभी लोगों के हिस्से का संरक्षण करना चाहिए। आ गया मैटर, यहीं से बोल रहा है। पहला पॉइंट बना दो कि सरकार को सभी लोगों के हितों का संरक्षण करना चाहिए, सिर्फ अमीरों का ही ख्याल नहीं रखना चाहिए, उन्हीं को देख देख के जो कानून बना रहे हैं, नियम बना रहे हैं, वो नहीं बनाना चाहिए। अपने सरकार द्वारा किए जाने वाले कुछ उपायों के बारे में पढ़ा है, जैसे सरकार यह सुनिश्चित करती है कि श्रमिक कानून का उचित कार्यान्वयन हो और श्रमिकों को अपने अधिकार मिले, या छोटे उत्पादकों को कार्य निष्पादन में सुधार के लिए उस समय तक मदद कर सकती है जब तक वे प्रतिस्पर्धा के लिए सक्षम न हो जाएँ। तो छोटे-छोटे जो व्यापारी हैं, छोटे-छोटे उद्योग लगा रहे हैं, वे प्रतिस्पर्धा के दौर में क्या हो रहे हैं, सिमट जा रहे हैं, तो उनके लिए भी सरकार को कार्य करना पड़ेगा। तो यदि जरूरी हुआ तो सरकार व्यापार और निवेश अवरोधकों का उपयोग कर सकती है। तो यहाँ पर तुमको ये वाला भी पॉइंट लिख सकते हो कि सरकार व्यापार निवेश अवरोधकों का उपयोग कर सकती है, जिससे कि छोटे छोटे उद्योग लोगों को क्या होगा, फायदा होगा। यह न्याय संगत नियमों के लिए विश्व व्यापार संगठन से समझौते भी कर सकती है। ये तीसरा पॉइंट लिख देना। विश्व व्यापार संगठन में विकसित देशों के वर्चस्व के विरुद्ध समान हितों वाले विकासशील देशों को मिलकर लड़ना होगा। तो ये सारा चीज पॉइंट है। विगत कुछ वर्षों में बड़े अभियानों और जन संगठनों के प्रतिनिधियों के ने विश्व व्यापार संगठन के व्यापार और निवेश से संबंधित महत्वपूर्ण निर्णयों को प्रभावित किया है। यह प्रदर्शन करता है कि जनता भी न्याय संगत वैश्वीकरण के संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। तो यही सब बात लिखा हुआ है। तो इस तरीके से ये वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। तुम वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अरे वाह वाह वाह, सर जो बोले वही कर दोगे, लाइक कर दोगे और शेयर कर दोगे, ऐसा तो कभी हुआ नहीं है। यहाँ सौ पचास तो व्यू आ रहा है, तो कहाँ लाइक और कहाँ शेयर, कुछ करने वाले नहीं हो, कोई बात नहीं है। लेकिन यदि हमारे चैनल से पढ़ रहे हो, लगातार रेगुलर पढ़ रहे हो, तो सब्सक्राइब करके पढ़ना। तो कई लोग कमेंट करके बोले कि आप रिक्वेस्ट दे रहे हैं कि धमकी दे रहे हैं। अरे भैया रिक्वेस्ट ही कर रहे हैं, धमकी क्या देंगे, ठीक है। तो मैं मिल रहा हूं तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.